पहले संपूर्ण पाठों की व्याख्या हम देख रहे हैं, यानी हिंदी अनुवाद पर हम चर्चा कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो इस कड़ी में चैप्टर है वो है संस्कृत भाषाया महत्वम। संस्कृत का अर्थ होता है संस्कृत, भाषाया यानी भाषा का महत्व मतलब महत्व, संस्कृत भाषा का महत्व, ये पूरे चैप्टर के नेम का अर्थ है। आइए हम हिंदी अनुवाद की ओर तेजी से बढ़ते हैं और एक ही वीडियो में सभी पाठ का हिंदी अनुवाद हम आपसे साझा कर रहे हैं। देखिए, धनो अयम भारत देश, धन्य है भारत देश, यत्र जहाँ समुलसती, समुलसती का अर्थ होता है सुशोभित होती है। जनमानस पावनी, जनमानस को पावनी मतलब पवित्र करने वाली, भव्य मतलब सुंदर, भाव मतलब भाव, उद्भावनी मतलब उत्पन्न करने वाली। शब्द संदोह, संदोह का अर्थ होता है समूह, प्रश्विनी मतलब जन्म देने वाली, सुर भारती मतलब संस्कृत। अब देखिए पूरे का अर्थ क्या है, धन्य है भारत देश जहां जनमानस को पवित्र करने वाली, सुंदर भावों को उत्पन्न करने वाली, शब्द समूहों को जन्म देने वाली, शब्द समूहों को जन्म देने वाली सुर भारती अर्थात संस्कृत समुलसती मतलब सुशोभित होती है। धन्य है भारत देश जहां जनमानस को पवित्र करने वाली, सुंदर भावों को उत्पन्न करने वाली, शब्द समूह को जन्म देने वाली संस्कृत सुशोभित होती है या देववाणी सुशोभित होती है। आगे क्या है, विद्यमानेषु यानी विद्यमान, जितने भी वर्तमान में विद्यमान हमारे पास यानी कि जो मौजूद, निखिल वपि वाम एषु, वाम एषु का अर्थ होता है साहित्यों, अस्या मतलब इसका, वाम्यम मतलब साहित्य, सर्वश्रेष्ठम सुसंपन्नम च वर्तते, सर्वश्रेष्ठ सुसंपन्न च मतलब और वर्तते मतलब है। वर्तमान में विद्यमानेषु निखिल वाम एषु अस्या वामस्य सर्वश्रेष्ठम सुसंपन्नम च वर्तते। वर्तमान में जितने भी साहित्य हैं उन साहित्यों में इसका साहित्य, किसका, इसका यानी संस्कृत का जो साहित्य है वो सर्वश्रेष्ठ और सुसंपन्न है। वर्तमान में जितने भी साहित्य हैं उन साहित्यों में इसका यानी संस्कृत का साहित्य सर्वश्रेष्ठ और सुसंपन्न है। इयमेव भाषा, यह भाषा संस्कृत नाम अपि, संस्कृत नाम से भी लोके संसार में प्रतिथा मतलब प्रसिद्ध, अस्ति मतलब है। यह भाषा संस्कृत नाम से भी लोक में प्रसिद्ध है। ठीक है, संस्कृत नाम से भी लोक में प्रसिद्ध है या संसार में प्रसिद्ध है। इयमेव भाषा संस्कृत नाम अपि लोके प्रतिथा, यह भाषा या यही भाषा संस्कृत नाम से भी संसार में प्रसिद्ध है। अस्माकम का अर्थ होता है हमारे। रामायण, महाभारत, ऐतिहासिक ग्रंथ, चत्वारो वेद, सर्वा उपनिषद, अष्टादश पुराणी, अन्यानि च महाकाव्य नाट्यानि अस्यामेव भाषायां लिखतानि सन्ति। हमारे रामायण, महाभारत, ऐतिहासिक ग्रंथ, चत्वार मतलब होता है चारों, वेदा मतलब वेद, चारों वेद, सर्वा उपनिषद सभी उपनिषद, अष्टादश यानी अठारह, पुराण मतलब पुराण, अन्यानि अन्य महाकाव्य और नाटक अस्यामेव इसी भाषायाम भाषा में लिखतानि मतलब लिखे गए संति मतलब हैं। हमारी रामायण, महाभारत, ऐतिहासिक ग्रंथ, चारों वेद, सभी उपनिषद, अठारह पुराण, अन्य भी जो महाकाव्य और नाटक है अस्यामेव इसी भाषायाम भाषा में लिखतानि संति लिखे गए हैं। ठीक है, इतना आप लिखेंगे। आगे देखिए, इयमेव भाषा सर्व आर्य भाषाणाम जननी। इयमेव भाषा, इयमेव मतलब यही, भाषा मतलब भाषा, सर्व सभी आर्य भाषाणाम सभी आर्य भाषाओं की जननी मन्यते, जननी है ऐसा भाषा तत्व विधि भी, ऐसा भाषा तत्व के जानकार मानते हैं। ऐसा भाषा तत्व के वैज्ञानिकों का या भाषा तत्व के विद्वानों का मन्यते मतलब मानना है कि इयमेव भाषा, यही भाषा सभी आर्य भाषाओं की जननी है, सभी आर्य भाषाओं की जननी है। ऐसा कौन मानता है? भाषा तत्व के विद्वान ऐसा मानते हैं। संस्कृत गौरवम, संस्कृत का गौरव, बहुविध ज्ञान सत्वम व्याप्तम च न कस्यापि दृष्टिर् विषय। संस्कृत का गौरव अनेक प्रकार के ज्ञान का आश्रय देने वाले। व्यापकत्वम का अर्थ होता है व्यापकता। च न कस्यापि, न मतलब नहीं, कस्यापि मतलब किसी के भी, दृष्टि विषय, दृष्टि से छिपा नहीं है। देखिए, संस्कृत का गौरव अनेक प्रकार के ज्ञान का आश्रय देने वाला और इसकी व्यापकता किसी के भी दृष्टि से छिपा नहीं है। संस्कृतस्य गौरवम, संस्कृत के गौरव दृष्टिपथ माननीय, दृष्टि में रखते हुए, ठीक है, संस्कृत के गौरव को दृष्टि में रखते हुए सम्यक गुरु आचार्य प्रवीर दंडिना, सम्यक गुरु आचार्य प्रवीर दंडी ने सत्य ही कहा है। क्या कहा है? संस्कृतम नाम दैवी वागन वाख्यात महर्षिभ्य। वाक्यम अनवाख्यात मतलब कहा है, महर्षि मतलब महर्षियों ने, संस्कृतम मतलब संस्कृत को, दैवी मतलब देववाणी। महर्षि ने कहा है संस्कृत को देववाणी, यानी संस्कृत को महर्षियों ने देववाणी कहा है। एक बार पुनः इसके अर्थ को हम फिर तेजी से देख लेते हैं। धन्य है भारत देश, जहां जनमानस को पवित्र करने वाली, सुंदर भावों को उत्पन्न करने वाली, शब्द समूहों को जन्म देने वाली संस्कृत या देववाणी सुशोभित होती है। विद्यमान साहित्यों में इसका साहित्य सर्वश्रेष्ठ और सुसंपन्न है। यह भाषा संस्कृत नाम से भी संसार में प्रसिद्ध है। हमारे रामायण, महाभारत, ऐतिहासिक ग्रंथ, चारों वेद, सभी उपनिषद, अठारह पुराण, अन्य भी महाकाव्य नाटक इसी भाषा में लिखे गए हैं। इयमेव भाषा, यही भाषा सभी आर्य भाषाओं की जननी है, ऐसा भाषा तत्व विद्वान मानते हैं। संस्कृत के गौरव, इसके ज्ञान का आश्रय देना व्यापकता किसी की भी दृष्टि से छिपा नहीं है। संस्कृत के गौरव को दृष्टि पथमान्य ध्यान में रखते हुए या दृष्टि में रखते हुए सम्यक गुरु आचार्य प्रवीर दंडी ने सत्य ही कहा है कि महर्षियों ने कहा है संस्कृत को देववाणी, यानी महर्षियों के द्वारा संस्कृत को देववाणी कहा गया है। या ये लिखेंगे संस्कृत को महर्षियों ने देववाणी कहा है। संस्कृत के गौरव को ध्यान में रखते हुए सम्यक गुरु आचार्य प्रवीर दंडी ने सत्य ही कहा है कि संस्कृत को महर्षियों ने देववाणी कहा है। संस्कृतस्य साहित्यम सरसम, संस्कृत का साहित्य सरस, व्याकरण च सुनिश्चितम और इसका व्याकरण सुनिश्चित है। संस्कृत का साहित्य सरस और व्याकरण सुनिश्चित है। तस्य गद्य पद्य च लालित्यम, इसके गद्य पद और पद्य में लालित्य, भावबोध सामर्थ्यम यानी भावबोध की सामर्थ्य, अद्वितीयम श्रुति माधुर्य च वर्तते और अद्वितीय और सुनने में मधुर है। संस्कृत साहित्य सरस और इसका व्याकरण सुनिश्चित है। इसके गद्य पद्य में लालित्य, भावबोध का सामर्थ्य अद्वितीय और सुनने में मधुर है। किम बहुना चरित्र निर्माणाम यादृश्यम सत्प्रेरणा संस्कृत वामनश्च ददाति न तादृशम किंचिदयंत। किम बहुना चरित्र निर्माणाम, किम बहुना चरित्र निर्माणाम यानी जैसी चरित्र निर्माण की, यादृश्य मतलब होता है जैसी, सत प्रेरणा अच्छी प्रेरणा, संस्कृत वायमम यानी संस्कृत साहित्य, ददाति मतलब देता है, न तादृशम किंचित वैसा अन्य साहित्य नहीं देता है। जैसी चरित्र निर्माण की सत प्रेरणा संस्कृत वामस्य यानी संस्कृत साहित्य ददाति मतलब देता है, वैसा अन्य कोई साहित्य नहीं देता है। मूलभूतानां मानवीय गुणानां यादृशी विवेचना संस्कृत साहित्ये वर्तते नायत्र तादृशी। मूलभूतानां मूलभूत मानवीय गुणों की यादृशी मतलब जैसी विवेचना संस्कृत साहित्य करता है, वैसा अन्य कोई साहित्य नहीं। दया दानम शौचम का अर्थ होता है, दया दानम शौचम का अर्थ होता है पवित्रता, औदार्य मतलब उदारता, अनसुईया मतलब ईर्ष्या न करना, क्षमा, अन्य चानेके गुणा अन्य अच्छे अच्छे जो गुण हैं, अस्य साहित्यम अनुशीलन संजानते, और भी अनेक गुण इस साहित्य के अध्ययन से उत्पन्न होते हैं। अनुशीलन यानी अध्ययन से या मनन करने से, अध्ययन करने से यानी पढ़ने से उत्पन्न होते हैं। देखिए एक बार पुनः सभी के अर्थ को हम लोग देख लेते हैं कि संस्कृत साहित्य सरस है और इसका व्याकरण सुनिश्चित है। इसके गद्य पद्य में लालित्य, भावबोध का सामर्थ्य और यह सुनने में मधुर तथा अद्वितीय है। जैसे चरित्र निर्माण की, जैसी यादृशी मतलब होता है जैसा, चरित्र निर्माण की सत्प्रेरणा संस्कृत साहित्य देता है, वैसा कोई अन्य साहित्य नहीं देता। मूलभूत मानवीय गुणों की जैसी विवेचना संस्कृत साहित्य करता है, वैसा कोई अन्य साहित्य नहीं। दया, दान, शौचम यानी पवित्रता, औदार्य मतलब उदारता, अनसुईया मतलब ईर्ष्या न करना यानी जलन न करना किसी से, क्षमा, अनेक जो अच्छे अच्छे गुण हैं, अस्य साहित्य अनुशीलन सजानते हैं। इस साहित्य के अनुशीलन मतलब अध्ययन से, सजानते मतलब उत्पन्न होते हैं। संस्कृत साहित्य आदि कवि वाल्मीकि महर्षि व्यास, कवि कुलगुरु कालिदास, अन्य च भास भारवी, भभूति महाकव्य स्वीके ग्रंथ रत्ने अद्यापि पाठका नाम हृदय विराजन्ते। संस्कृत साहित्य के आदि कवि वाल्मीकि, महर्षि व्यास, कवि कुलगुरु कालिदास और अन्य भी भास भारवी, भभूति आदि महाकवि स्वीकीय मतलब अपने ग्रंथ रत्ने, ग्रंथ रत्नों के द्वारा अद्यापि मतलब आज भी, पाठका नाम मतलब पाठकों के, हृदय मतलब हृदय में, विराजन्ते मतलब विराजमान हैं। संस्कृत साहित्य के आदि कवि वाल्मीकि, महर्षि व्यास, कवि कुलगुरु कालिदास, अन्य भास भारवी, भभूति जो महाकवि हैं, अपने स्वीकीय मतलब अपने ग्रंथ रत्न यानी ग्रंथ रत्नों के द्वारा अद्यापि आज भी पाठकों के हृदय में विराजमान हैं। इयमे इयम भाषा अस्माभि मातृसमम, यह भाषा अस्माभि हमारे लिए मातृसमम माता के समान सम्मानीय वंदनीय च सम्मानीय और वंदनीय है। यतो भारत मातु स्वातंत्र्य गौरवम अखंडत्वम सांस्कृतिक एकत्वम संस्कृतयम सुरक्षिण संकीर्णता। यम भाषा अस्माभि, यह भाषा हमारे लिए माता के समान सम्मानीय और वंदनीय है, क्योंकि भारत माता की स्वतंत्रता, गौरव, अखंडता और सांस्कृतिक एकता संस्कृत के द्वारा ही सुरक्षित हो सकती है। इयम संस्कृत भाषा, यह संस्कृत भाषा सर्वासु सभी भाषासु भाषाओं में प्राचीनता पुरानी श्रेष्ठता च अस्ति और श्रेष्ठ है। यह संस्कृत भाषा सर्वासु सभी भाषाओं में प्राचीन और श्रेष्ठ है। ततः सुष्ठुक्तम, इसीलिए ठीक ही कहा गया है, भाषासु मुख्या मधुरा दिव्या गिवाड़ भारती। भाषाओं में मुख्य मधुर तथा दिव्य संस्कृत भाषा है। भाषाओं में मुख्य तथा सॉरी भाषाओं में मुख्य मधुर तथा दिव्य संस्कृत भाषा है। अब देखिए हम तेजी से अभ्यास प्रश्न पर भी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि प्रश्न उत्तर भी आपसे पूछे जाते हैं।
देखिए, पहला जो दिया गया है प्रश्न, अभ्यास प्रश्न का पहला प्रश्न है। देखिए, दो नंबर के आपके प्रश्न भी आते हैं, इसलिए इन्हें भी पढ़ लेना अति आवश्यक है। देखिए, संस्कृत साहित्य आदि कवि कह आसीत। संस्कृत साहित्य के आदि कवि कौन थे? तो आप जानते हैं कि संस्कृत साहित्य आदि कवि वाल्मीकि आसीत। तो कह की जगह पे आप सिर्फ वाल्मीकि लिख देंगे, बाकी हूबहू वैसे ही रखेंगे, वाल्मीकि, ठीक है, वाल्मीकि आसीत। ठीक, अगला प्रश्न है कि संस्कृतस्य के के प्रमुखा कव्या आसन। संस्कृत के कौन कौन प्रमुख कवि हैं? तो संस्कृत के कौन कौन प्रमुख कवि हमने आपको बताया। देखिए कौन कौन से आदि कवि वाल्मीकि, कवि कुलगुरु कालिदास। तो आप ऐसे लिखेंगे कि संस्कृत साहित्यस्य प्रमुखा कव्या वाल्मीकि, महर्षि व्यास, कालिदास, भास, भारवी, भवभूति इत्यादि सन्ति। ठीक है, अथवा करके संस्कृत भाषायां मुख्या कव्या के सन्ति, यानी कौन कौन हैं, तो फिर इसका भी उत्तर वही होगा कि संस्कृत साहित्यस्य प्रमुखा कव्या वाल्मीकि, महर्षि व्यास, कालिदास, भास, भारवी, भवभूति इत्यादि सन्ति। का भाषा अस्माभिः मातृसमं मान्या। कौन सी भाषा हमारे लिए माता के समान सम्माननीय है? तो अभी आपने पढ़ा कि संस्कृत भाषा अस्माभिः मातृसमं मान्या, तो का की जगह पे बस संस्कृत आप लिख देंगे। अगला प्रश्न है कि भाषासु प्राचीनता श्रेष्ठा च भाषा का आसीत। भाषाओं में प्राचीन, श्रेष्ठ और श्रेष्ठ भाषा कौन है? तो आप का की जगह पर बस संस्कृत लिख देंगे कि भाषासु प्राचीनतम श्रेष्ठम च संस्कृत भाषा अस्ति। अगला भाषा प्रश्न है कि का भाषा सर्व असम आर्य भाषाणां जननी मन्यते। कौन सी भाषा को सभी आर्य भाषाओं की जननी मानते हैं? तो का की जगह पे आप संस्कृत लिख देंगे। अगला प्रश्न है कि संस्कृत साहित्य अनुशीलने के गुणा सजानते, तो आप उत्तर लिखेंगे कि संस्कृतस्य साहित्य अनुशीलनेन दया, दानम, शौचम, औदार्यम, अनसूया, क्षमा चैते गुणा सजान्यते। कस्य साहित्यम सरसम व्याकरणम च सुनिश्चितम। तो कस्य की जगह पे आप लिख देंगे संस्कृतस्य साहित्यम सरसम व्याकरणम च सुनिश्चितम। संस्कृत भाषाया कति पुराणी लिखतानि सन्ति, तो कति की जगह पे आप अष्टादश लिखेंगे। ठीक है, अठारह पुराण लिखे गए थे, तो आप लिखेंगे अष्टादश पुराणी लिखतानि सन्ति। अगला प्रश्न है कि संस्कृत भाषा प्राचीना अथवा नवीन अस्ति कथय, यानी संस्कृत भाषा प्राचीन है या नहीं है, तो आप प्राचीना लिखेंगे। ठीक है, आप इतना लिख लेंगे। अगला है कि संस्कृत साहित्य का विशेषता, संस्कृत साहित्य की क्या विशेषता है? तो देखिए ये प्रश्न थोड़ा सा आपके लिए वो हो गया, कठिन हो गया, परंतु ज़्यादा भी कठिन नहीं है, क्योंकि इसकी विशेषता पूछी गई है और आपने विशेषता भी पढ़ा कि संस्कृत साहित्यस्य गद्ये पद्ये च लालित्यम भावबोध सामर्थ्यम अद्वितीयं श्रुति माधुर्य च इति विशेषता सन्ति। संस्कृतस्य गौरवं दृष्ट्वा दण्डिना किम् उक्तं? तो संस्कृत के गौरव को ध्यान में रखते हुए प्रवीण दंडी ने क्या कहा? तो आप इसका उत्तर लिखेंगे, संस्कृतम नाम दैवी वागन आख्यान महर्षिभ्य। ठीक है, ये आप लिख लेंगे। अगला प्रश्न है कि कस्य वामस्य सर्वश्रेष्ठं वर्तते? तो संस्कृतस्य वामस्य सर्वश्रेष्ठं वर्तते। का भाषा देवभाषा इति नामा ज्ञाता? तो का की जगह पे आप लिखेंगे संस्कृत भाषा देवभाषा इति नामा ज्ञाता। अगला प्रश्न है संस्कृत साहित्यस्य व्याकरणं कीदृशं वर्तते? तो आप इसका उत्तर लिखेंगे कि संस्कृत साहित्यम सर्वश्रेष्ठम सुसंपन्नम च व्याकरणम च सुनिश्चितम वर्तते। ठीक है, इतना आप उत्तर लिख लेंगे। अगले पार्ट की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला जो आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ है, इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं।
आगे जो चैप्टर है आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ, यानी आत्मज्ञ का मतलब आत्मज्ञानी, एवं मतलब ही, सर्वज्ञ मतलब सर्वज्ञ, यानी सब कुछ जानने वाला। आत्मज्ञानी ही सर्वज्ञ होता है। इस चैप्टर का पूरे नाम का अर्थ हुआ। आइए हम इसके गद्यांशों का जो हिंदी अनुवाद है उस पर चर्चा कर लेते हैं। देखिए, दिया गया है कि याज्ञवल्क्यो मैत्रेयी उवाच। याज्ञवल्क्य ने मैत्रेयी, मैत्रेयी नाम है, याज्ञवल्क्य भी नाम है। ऋषि एक हुआ करते थे याज्ञवल्क्य, उन्हीं की पत्नी का नाम मैत्रेयी है और कात्यायनी यहाँ पर एक नाम आएगा, ये भी उन्हीं की पत्नी का नाम है। तो यहाँ से आप देखेंगे याज्ञवल्क्यो मैत्रेयी उवाच, याज्ञवल्क्य ने मैत्रेयी से उवाच मतलब कहा, मैत्रेयी हे मैत्रेयी उद्याश्यन अहम अस्मात् अस्नात् अस्मि। उद्याश्यन, उद्याश्यन का अर्थ है मैं ऊपर अर्थात पारिवार्य नामक अन्य आश्रम में जाने वाला हूँ, यानी इस स्थान को छोड़कर मैं अन्य आश्रम में जाने वाला हूँ। देखिए याज्ञवल्क्य मैत्रेयी उवाच, याज्ञवल्क्य ने मैत्रेयी से कहा, हे मैत्रेयी उद्याश्यन अहम अस्मात् स्थान दशमी, मैं गृहस्थ आश्रम को छोड़कर इस स्थान से ऊपर पारिवार्य नामक अन्य आश्रम में जाने वाला हूँ। मैं जो हूँ वह गृहस्थ आश्रम को छोड़ करके उद्याश्रयन यानी पारिवार्य नामक अन्य आश्रम में जाने वाला हूँ। ऐसा कौन कहता है? याज्ञवल्क्य मैत्रेयी से कहते हैं। तत् अस्तनया कात्यायनी विच्छेदम करवाणि इति, अतः इस कात्यायनी नामक दूसरी पत्नी से विच्छेदम करवाणि इति, तुम्हारा जो भी धन है उसका विच्छेदम मतलब बंटवारा करवाणि इति करवा दूं। तत् अस्तनया, इसलिए मैं अपनी दूसरी पत्नी कात्यायनी से संपत्ति का विच्छेद यानी बंटवारा कर दूं। मैत्रेयी उवाच, तब मैत्रेयी जो है वह यह सुन करके यानी याज्ञवल्क्य की बातों को सुन करके जब वो कहते हैं कि अतः मैं जो मेरी पत्नी कात्यायनी है उससे संपत्ति का बंटवारा कर दूं, यानी कि तुम्हारे और कात्यायनी के बीच में दोनों लोगों को आधा आधा संपत्ति का बंटवारा कर दूं, ऐसा वो कहते हैं जाने से पहले। तो मैत्रेयी उवाच, मैत्रेयी ने कहा, यद्यम यदि सर्वा, सर्वा मतलब होता है संपूर्ण, पृथ्वी मतलब पृथ्वी, वितेन मतलब धन, पूर्णा मतलब पूर्ण, स्यात् मतलब हो जाए, तत् किम तेना अमृतम श्यामती, तो क्या मैं उसे अमृता, अमृता का अर्थ होता है अमर, श्यामती मतलब हो जाऊंगी। तब मैत्रेयी ने यह बात को सुन करके जब वो कहते हैं कि मैं अपनी दूसरी पत्नी कात्यायनी से संपूर्ण संपत्ति का बंटवारा कर दूं, तो मैत्रेयी यह सुन करके बोली, यदि संपूर्ण पृथ्वी वितेन यानी धन से पूर्ण हो जाए तो क्या मैं उससे अमरता को प्राप्त हो जाऊंगी यानी अमर हो जाऊंगी। याज्ञवल्क्य उवाच, याज्ञवल्क्य ने कहा, नेति नहीं।
यथैव उपकरणात्वाम जीवनम तथैव ते जीवनम स्यात्। जैसा कि यथैव मतलब जैसा कि उपकरण त्वाम, जिनके पास संपूर्ण उपकरण होता है यानी साधन संपन्न या धनवानों का जैसा जीवनम जीवन होता है, तथैव वैसा ही ते जीवनम स्यात्, वैसा ही तुम्हारा जीवन होगा। जब जब मैत्रेयी जो है वो याज्ञवल्क्य की बातों को सुन करके उवाच कही कि यदि संपूर्ण पृथ्वी धन से पूर्ण हो जाए तो क्या मैं उससे अमर हो जाऊंगी, तब याज्ञवल्क्य ने कहा नहीं, नेति मतलब नहीं। यथा वैसा ही उपकरणवताम, उपकरण यानी साधन संपन्नों का जैसा जीवन होता है, तथा वैसा ही जीवनम स्यात्, तुम्हारा भी जीवन होगा। अमृतत्व तु नास्ति वितेन इति, धन से अमृतत्व यानी अमरता की आशा नहीं होती है। वितेन यानी धन से अमरता की आशा नहीं होती है। सा मैत्रेयी उवाच, वह मैत्रेयी बोली। सा मतलब वह, देखिए सा जो है, स जो होता है वो पुल्लिंग के लिए है, पर सा जो है वो मैत्रेयी है स्त्रीलिंग, इसलिए इनके लिए प्रयोग किया गया है सा। सा तब वह मैत्रेयी उवाच बोली, ये नाहम नामृतम श्याम किमम तिम कुर्वाम, ये हम जिससे मैं अमर नहीं होंगी, ना अमृतम यानी जिससे मैं अमरता को प्राप्त नहीं होंगी, किमम तिम कुर्वाम मैं उसका क्या करूंगी। वो कहती हैं ये नाहम नामृतम श्याम, जिससे मैं अमरता को प्राप्त नहीं होंगी, किमम तेम कुर्वाम उसका मैं क्या करूंगी। यदेव भगवान, यदि आगे कहती हैं कि भगवान यानी कि भगवान किसके लिए संबोधन है, वह याज्ञवल्क्य के लिए है। वो कहते हैं कि आप केवल अमृत साधनम जनान्ति, अमरता को पाने का साधन जानते हैं, आप अमरता का केवल साधन जानते हैं, केवल यानी आप केवल अकेले ऐसे हैं जो अमरता का साधन जानते हैं। यदेव भगवान, यदेव हे आप जो हैं भगवान, यहाँ पर याज्ञवल्क्य के लिए प्रयोग हुआ है कि याज्ञवल्क्य से वो कहती हैं मैत्रेयी कि यदेव हे आप केवल एक आप ही हैं जो अमरता को पाने का साधन जानते हैं, तदेव में ब्रूहि, ब्रूहि मतलब कहो, वही मुझसे कहें। याज्ञवल्क्य उवाच, याज्ञवल्क्य ने कहा, प्रिया न सती त्वं प्रियम भाससे, प्रिया न सती हमारी प्रिया होने के कारण तुम, त्वम यानी तुम प्रियम भाससे प्रिय बोलती हो। याज्ञवल्क्य ने कहा, याज्ञवल्क्य उवाच प्रिया न सती तुम हमारी प्रिया हो यानी पत्नी हो, इसीलिए त्वम प्रियम भास तुम प्रिय बोलती हो। एही आओ उपविश बैठो, कहते हैं एही आओ उपविश बैठो, व्याख्यास्यामि ते अमृत साधनम, मैं तुम्हारे लिए अमरता के साधन की यानी अमरत्व पाने के साधन की व्याख्यास्यामि व्याख्या करूंगा। कहते हैं याज्ञवल्क्य प्रिया न सती तुम मेरी पत्नी हो, त्वम प्रियम भाससे इसलिए तुम प्रिय बोलती हो, एही आओ उपविश बैठो, अमृत साधनम अमरता को पाने की साधन की तेम तुम्हारे लिए व्याख्यास्यामि व्याख्या करूंगा, मैं तुम्हारे लिए अमरता के साधन की व्याख्या करूंगा। देखिए यहाँ से देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ से अक्सर परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं, मतलब ये गद्यांश अक्सर पूछा गया है, तो इसे ध्यान से देख लीजिए।
देखिए आगे है कि याज्ञवल्क्य उवाच, याज्ञवल्क्य ने कहा, न वा अरे मैत्रेयी, हे मैत्रेयी, न वा अरे हे मैत्रेयी ऐसा नहीं है, पत्यो कामाय पति प्रियो भवति, पति की कामना से, पत्यो मतलब पतियों की कामना से पति प्रिय होता है। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि पत्नी को कि यह मेरा पति है इसलिए पति प्रिय नहीं होता, बल्कि आत्मवस्तु कामाय पति प्रियो भवति, बल्कि अपनी कामना के लिए पति प्रिय होता है। कहने का क्या तात्पर्य है, देखिए याज्ञवल्क्य कहते हैं कि हे मैत्रेयी ऐसा नहीं है कि पत्नियों की कामना के लिए पति प्रिय होता है, यानी पत्नियों को
पति की कामना से पति प्रिय होता है, या यह कह लीजिए कि पत्नी इसलिए नहीं पति को प्रेम करती हैं कि वह उसका पति है, बल्कि आत्म आत्मनस्तु यानी अपनी कामना पूर्ति के लिए उन्हें पति प्रिय होता है। क्यों? कि अगर वो रहेगा उनका पति तो उनका भरण पोषण करेगा, उनका पालन पोषण करेगा, ठीक है, उनकी ज़रूरत की चीज़ों की पूर्ति करेगा, इसलिए पत्नी को पति प्रिय होता है। तो आप लिखेंगे कि पत्नियों कमाए पति प्रियो भवति, पति की कामना से पति प्रिय नहीं होता पत्नी को, बल्कि आत्मवस्तु कमाए, बल्कि पत्नी को अपनी कामना पूर्ति के लिए पति प्रिय होता है। आगे कहते हैं न वा अरे जायाया, न ही ऐसा है मैत्रेयी कि जायाया कमाए, पत्नियों की कामना के लिए पत्नी प्रिय होती है, यानी पति को पत्नियों की कामना के लिए पत्नी प्रिय नहीं होती, बल्कि आत्मवस्तु कमाए जाया प्रिया भवती, बल्कि अपनी कामना पूर्ति के लिए पत्नी प्रिय होती है। कहते हैं कि जायाया, जायाया का अर्थ होता है पत्नियों, पत्नियों की कामना के लिए पत्नी प्रिय नहीं होती पति को, बल्कि इसलिए पति होती है, प्रिय होती है क्योंकि वो अपनी स्वार्थ के लिए उसे पत्नी प्रिय होती है। कहने का क्या तात्पर्य है कि पति चाहते हैं कि उनकी पत्नी रहे तो उनका घर गृहस्थी इत्यादि को संभाले, इसलिए उसे पत्नी प्रिय होती है। देख लीजिए एक बार फिर से अर्थ। कहते हैं याज्ञवल्क्य उवाच, याज्ञवल्क्य ने कहा अरे मैत्रेयी न वा, ऐसा नहीं है कि पतियों को की कामना पूर्ति के लिए पत्नी को पति प्रिय होता है, यानी पतियों की कामना से पति प्रिय होता है, बल्कि अपनी कामना के लिए पत्नी को पति प्रिय होता है कि पति रहेगा तो उसका पालन पोषण करेगा, भरण पोषण करेगा, ये तमाम चीज़ों के लिए उसे पति प्रिय होता है। इसी तरह से न वा अरे जायाया, न ही पत्नियों की कामना पूर्ति के लिए पति को पत्नी प्रिय होती है, बल्कि पति को पत्नी इसलिए प्रिय होती है कि वह रहेगी तो उसकी गृहस्थी, उसके बाल बच्चों इत्यादि को संभालेगी। तो आत्मवस्तु वा कामाय जाया प्रियो भवती, पतियों को अपनी इच्छा पूर्ति के लिए पत्नी प्रिय होती है। आगे कहते हैं न वा अरे, इसी प्रकार से पुत्रस्य वित्तस्य च कामाय, पुत्र और धन च कमाए पित्रोपितम वा प्रियम भवती, पुत्र और धन प्रिय नहीं होते, बल्कि अपनी आत्मा आत्म पूर्ति के लिए, अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए पुत्रो वितम वा प्रियम भवती, पुत्र और धन प्रिय होते हैं। कहते हैं कि अरे पुत्र और धन की कामना के लिए पुत्र और धन प्रिय नहीं होते, बल्कि अपनी कामना पूर्ति के लिए पुत्र और धन प्रिय होते हैं। न वा अरे सर्वस्व कामाए, सभी की कामना पूर्ति के लिए सभी प्रिय नहीं होते, बल्कि सभी अपनी अपनी कामना पूर्ति के लिए प्रिय होते हैं। ठीक है, आगे कहते हैं कि सबकी कामना के लिए सब प्रिय नहीं होते, बल्कि अपनी ही कामना के लिए सब प्रिय होते। आत्मनस्तु मतलब अपनी ही कामना के लिए सर्वम प्रियम भवति, सभी प्रिय होते हैं। तस्मात् इसलिए आत्मा वा अरे मैत्रेयी, हे मैत्रेयी, यह आत्मा जो है द्रष्टव्य देखने योग्य है, दर्शनार्थम दर्शन करने योग्य है, श्रोतव्यम सुनने योग्य है, मंतव्य मनन करने योग्य है, निषिध्यात्वम और ध्यान करने योग्य है। आत्मनः खलु दर्शनम इदम सर्वम विदितम भवति, क्योंकि आत्मा के दर्शन के द्वारा ही सब कुछ विदित मतलब ज्ञात होता है।
कहते हैं इसलिए हे मैत्रेयी, यह आत्मा जो है वह दृष्टव्य देखने योग्य है, दर्शनार्थम दर्शन करने योग्य है, श्रोतव्यम सुनने योग्य है, मंतव्य मनन करने योग्य है, निषिद्धात्मम ध्यान करने योग्य है, क्योंकि आत्मनः खलु दर्शने इदं सर्वं विदितं भवति। क्योंकि आत्मा के दर्शन से ही, आत्मनः खलु दर्शने, आत्मा के दर्शन से ही इदं सर्वं विदितं भवति, सब कुछ विदित होता है, यानी सब कुछ ज्ञात होता है, यानी आत्मदर्शन से ही सब कुछ ज्ञात होता है। अब हम प्रश्न उत्तर की ओर बढ़ते हैं, अभ्यास प्रश्न भी इसका देख लेते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि याज्ञवल्क्य मैत्रेयी कस्य विषयस्य व्याख्यां कृतवान्, किस विषय की व्याख्या करवाते, मैत्रेयी ने याज्ञवल्क्य से किस विषय की व्याख्या करने को कहा? तो कस्य की जगह पे आप लिखेंगे अमृत तत्वस्य, अमृत, अमृतत्वस्य, ठीक है, ठीक है, कस्य की जगह पे आप इतना लिखेंगे। अगला है कि मैत्रेयी याज्ञवल्क्य किम अपृच्छत, मैत्रेयी ने याज्ञवल्क्य से क्या पूछा? तो किम की जगह पे आप लिख देंगे केवलम अमृत साधनम, केवल अमृत साधन के विषय में, ठीक है। अगला प्रश्न है वितेन कस्य आशा नास्ति, वितेन से किसकी यानी धन से किसकी आशा नहीं की जा सकती है? तो कस्य की जगह पे आप लिखेंगे अमृत तत्वस्य। अगला है कस्य कामाय सर्वम प्रियम भवति, तो आप लिखेंगे कस्य की जगह पर आत्मनः कामाय सर्वम प्रियम भवति, यानी अपनी कामना के लिए सभी प्रिय होते हैं। अगला प्रश्न है कह सर्वज्ञ भवति, तो आप लिखेंगे आत्मनः दर्शनेन नरः सर्वज्ञ भवति, यानी आत्मदर्शन से सब कुछ ज्ञात होता है। कस्य दर्शनम सर्वम विदितम भवति, किसके दर्शन से सब कुछ विदित होता है? तो कस्य की जगह पे आप लिखेंगे आत्मदर्शन या आत्मा आप लिख देंगे। अगला प्रश्न है कि याज्ञवल्क्य मैत्रेयी प्रति किम अमृत साधनम उक्तम, तो आप इसका उत्तर लिखेंगे कि याज्ञवल्क्य मैत्रेयी आत्मनः दर्शनम दर्शनार्थम श्रवणम मननम निधिध्यानसम च अमृत साधनम उक्तम। अगला है मैत्रेयी कस्य पत्नी आसीत्, तो आप इसका उत्तर लिखेंगे कि मैत्रेयी याज्ञवल्क्य पत्नी आसीत्। अगले देखिए चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। अगला चैप्टर ऋतुवर्णम, ये आपके चैप्टर में नहीं है सामान्य हिंदी वाले विद्यार्थियों के लिए, ठीक है। अगला जो भी चैप्टर है इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए अगला जो पांचवा चैप्टर है जातक कथा, इस पर हम चर्चा करते हैं। चूँकि ये चैप्टर काफ़ी ईजी है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, तो इसे भी हम देखते हैं तेज़ी से। सभी चैप्टर का रिवीजन करके ही आप परीक्षा में बैठिए ताकि आपको अच्छे अंक प्राप्त हो सके। देखिए जातक कथा, जातक कथा में उलूक जातकम यानी उलूक से संबंधित जो जातक कथा है उसका पहले वर्णन है। क्या है? अतीते यानी बीते, प्रथम कल्पे, प्रथम कल्प में, जनाः मतलब लोगों ने, एक अभिरूपम, एक अभिरूपम मतलब सुंदर, अभिरूपम सॉरी अभिरूपम का अर्थ होता है विद्वान, एक विद्वान, सौभाग्य प्राप्तम, सौभाग्य प्राप्त, सर्व आकार परिपूर्णम, सभी आकृतियों से परिपूर्ण यानी सभी तरह से परिपूर्ण यानी सभी आकृतियों से परिपूर्ण, पुरुषम मतलब पुरुष को राजा अकुर्वम राजा बनाया।
अतीते प्रथम कल्पे, बीते प्रथम कल्प में जनाः मतलब लोगों ने एक अभिरूपम, एक विद्वान सौभाग्य प्राप्त सभी आकृतियों से परिपूर्ण पुरुष को अपना राजा बनाया। चतुष्पदा चौपायों अपि मतलब भी, चौपायों यानी चार पैरों वाले, चार पैरों पर कौन होते हैं? जानवर होते हैं। तो इसलिए कहा गया है कि चतुष्पदा यानी चौपायों यानी चार पैरों वाले यानी पशुओं ने अपि मतलब भी सनिपत्य एकत्र होकर के एकम सिंहम राजा अकुर्वम, एक सिंहम, सिंह मतलब होता है शेर, राजा अकुर्वम अपना राजा बनाया। बीते प्रथम कल्प में जना मतलब लोगों ने एक विद्वान सौभाग्य प्राप्त सभी आकृतियों से परिपूर्ण पुरुष को अपना राजा बनाया। चतुष्पदा अपि चौपाइयों ने भी सनिपत्य एकत्रित होकर एकम एक सिंह को अपना राजा बनाया। ततः शकुनिगणा, इसके बाद शकु निगड़ा, शकु निगड़ा का मतलब होता है पक्षीगण यानी पक्षियों का समूह। इसके बाद पक्षीगण हिमवत प्रदेशे हिमालय प्रदेश में एकस्मिन पाषाणे एक पत्थर के पास सन्निपत्य एकत्रित होकर के मनुष्येषु राजा प्रज्ञायते, मनुष्यों में राजा प्रज्ञायते मतलब जाना जाता है, तथा चतुष्पदोच और चौपायों में भी। ऐसा कहते हैं एकत्र होकर। तभी इसके बाद शकुनिगड़ा पक्षीगण हिमवत प्रदेश हिमालय प्रदेश हिमालय प्रदेश में एक पाषाण मतलब चट्टान के पास एकत्रित होकर के कहते हैं कि मनुष्येषु राजा प्रज्ञायते, मनुष्यों में राजा जाना जाता है, तथा चतुष्पदोच और चौपायों में भी यानी जानवरों में भी। अस्माकम हमारे बीच पुनः पुनः अंतरे राजा नास्ति, हमारे बीच कोई भी राजा नहीं है। कहते हैं कि हमारे बीच कोई भी राजा नहीं है। अराजको, अ मतलब बिना, राजको मतलब राजा के, वासो मतलब निवास करना, नाम न वर्तते उचित नहीं है। वह कहते हैं कि बिना राजा के निवास करना उचित नहीं है। एको राज स्थाने, एक को राजा के स्थान पर स्थापित बैठाना चाहिए। इति उक्तवन्तः, ऐसा उन लोगों ने कहा। अथ ते, इसके बाद परस्पर अवलोकयन्तः, एक दूसरे पर अवलोकयन्तः मतलब दृष्टि डालते हुए, एक उलुकम एक उल्लू को दृष्टवा देख करके कहा, अयम नो रुचते, यह हमको अच्छा लगता है। इत उवोचन, ऐसा उन लोगों ने कहा। एक बार फिर से देख लीजिए। अतीते प्रथम कल्पे, बीते प्रथम कल्प में लोगों ने एक विद्वान सौभाग्य प्राप्त सभी आकृतियों से परिपूर्ण पुरुष को राजा बनाया। चतुष्पदा चौपायों ने यानी जानवरों ने भी एकत्रित होकर के एक शेर को अपना राजा बनाया। इसके बाद पक्षियों के समूह हिमालय प्रदेश में एक पाषाण यानी चट्टान के पास एकत्रित होकर के मनुष्यों में राजा जाना जाता है और चौपाइयों में भी। हमारे बीच कोई भी राजा नहीं है, बिना राजा के निवास करना उचित नहीं है। एक को राजा के स्थान पर स्थापित करना चाहिए इति उक्तवन्तः, ऐसा उन लोगों ने कहा। अत ते, इसके बाद परस्पर एक दूसरे पर अवलोकयन्त दृष्टि डालते हुए एक उलुकम एक उल्लू को देख करके अयम नो रुचते इत उवोचन, यह हमको अच्छा लगता है, ऐसा उन लोगों ने कहा।
अत एक, इसके पश्चात एक शकुनि मतलब पक्षी सर्वेषां सभी के मद आशय, मध्य आशय को ग्रहणताम ग्रहण करने के लिए, जानने के लिए त्रिकृत्व तीन बार अश्राव्यत सुनाया। अश्राव्यत मतलब सुनाया का अर्थ क्या है? घोषणा की। अतः अतः एक पक्षी ने सभी के मध्य आशय को जानने के लिए, यानी सबके आशय, सबकी इच्छा को जानने के लिए तीन बार उल्लू के नाम की घोषणा की कि उल्लू हमारा राजा होगा, उल्लू हमारा राजा होगा, उल्लू हमारा राजा होगा। इस पर सभी का क्या मत है यह जानने के लिए तीन बार एक पक्षी उसके नाम की घोषणा करता है। ततः एक काक, तभी एक कावा उत्थाय उठकर तिष्ठ तावत कहता है कि जरा ठहरो, अस्य एतस्मिन् समय राज्याभिषेक काले, इस राज्याभिषेक के समय एवं रूपम मुखम, इसका मुख देखो, क्रोधस्य च कीदृशं भविष्यति, क्रोध में कैसा होगा। तभी एक कौवा उठकर कहा, तिष्ठ तावत जरा ठहरो, जरा रुको, अस्य इस एतस्मिन् राज्याभिषेक काले, इस राज्याभिषेक के काले मतलब समय, एवं रूपम मुखम, इसके मुख को देखो कि राज्याभिषेक जबकि उल्लू को राजा बनाया जा रहा है, इस समय राज्याभिषेक के समय इसके मुख को देखो कैसा है, तो क्रोधस्य च कीदृशं भविष्यति, तो क्रोध आने पर इसका मुख कैसा होगा। अनेन ही क्रोधेन, या क्रोध होकर के अवलोकिता देखेगा, वयम हम तप्त कटाहे गर्म कढ़ाई में, तप्त मतलब गर्म, कटाहे मतलब कढ़ाई में, प्रचित स्थला डाले गए तिलों की तरह तत्र तत्रैव जहां के तहां क्षण जल जाएंगे। देखिए फिर से सुनिए, कहता है वो कौवा की जरा ठहरो, इस राज्याभिषेक के समय इसके मुख को देखो, क्रोध के समय इसका मुख कैसा होगा। अनेन ही क्रोधेन, जैसे ही यह क्रोध में होकर अवलोकिता वयम हम लोगों पर दृष्टि डालेगा तो तप्त कठाए गर्म कढ़ाई में डाले गए तिल की भांति हम जहां की तहां क्षण जल जाएंगे। ईदृशो राजा मह्यम न रुचते, यह राजा मुझे अच्छा नहीं लगता। न मतलब नहीं, रोचते मतलब लगता, मह्यम मतलब मुझे, राजा मतलब राजा, ईदृशो मतलब यह, यह राजा मुझे अच्छा नहीं लगता, इत आ, ऐसा उसने कहा। किसने? उस कौवे ने। क्या आगे कहता है? कहता है न मे रुचते, यह मुझको अच्छा नहीं लगता। भद्रम कल्याणकारी भी नहीं लगता। वह उल्लूक राज्याभिषेचम, उल्लू का राज्याभिषेक न तो मुझे कल्याणकारी लगता है और ना ही मुझे अच्छा लगता है। यानी वो उसके कहने का क्या तात्पर्य है कि उल्लू का राज्याभिषेक मुझे अच्छा नहीं लगता। अक्रोधस्य बिना क्रोध के, अ मतलब बिना, क्रोधस्य मतलब क्रोध के, मुख्यम पश्य इसके मुख को पश्य मतलब देखो, कथम क्रोधो भविष्यति, बिना क्रोध का इसका मुख ऐसा है तो क्रोध की अवस्था में क्रोधो भविष्यति कैसा होगा। देखिए जो कौवा है वो कहता है इस उल्लू का राज्याभिषेक मुझे अच्छा नहीं लगता, बिना क्रोध के इसके मुख को देखो, जब यह क्रोध में होगा तो कैसा होगा। स एक उक्तवा, वह वह ऐसा उक्तवा कहता है मह्यम न रोचते, मुझे अच्छा नहीं लगता, मह्यम न रोचते, मुझे अच्छा नहीं लगता। इति विरून, ऐसा चिल्लाता हुआ, विरुवन मतलब चिल्लाता हुआ, आकाशी मतलब आसमान में उत्पतत उड़ गया। वह कहकर, यह कहकर, वह जो कावा है यह कहकर कि मह्यम न रोचते, मुझे अच्छा नहीं लगता, मह्यम न रोचते, मुझे अच्छा नहीं लगता, इति विरुवन, ऐसा चिल्लाता हुआ आकाशे उत्पतत, आकाश में उड़ गया। उलुको अपि उत्थाय, उल्लू भी, उलुको अपि, उल्लू भी, अपि मतलब भी, उत्थाय उठ करके, एन तन भावत, उसके पीछे भागा या दौड़ा। उल्लुको अपि, उल्लू भी उत्थाय उठकर उसके पीछा किया यानी उसके पीछे धावत मतलब दौड़ा। तत् आरंभ, तब से लेकर अब तक अनोन्य वैरिणी जातो, वे एक दूसरे के वैरिणी मतलब दुश्मन, जातो मतलब हो गए। तब से लेकर अब तक वह एक दूसरे के क्या हो गए, शत्रु हो गए। शकुन्यः अपि सुवर्ण हंस राजानम कृत्वा आगमन। शकुन्यः पक्षी भी, शकुन्यः मतलब पक्षी, अपि मतलब भी, पक्षियों ने भी सुवर्ण हंस को राजा बनाकर चले गए। पक्षी भी सुवर्ण हंस को राजा बनाकर चले गए। यहाँ से उल्लू जातक कथा खत्म होता है। एक बार फिर से सुन लीजिए पूरे का अर्थ। बीते प्रथम कल्प में लोगों ने एक विद्वान सौभाग्य प्राप्त सभी आकृतियों से परिपूर्ण पुरुष को अपना राजा बनाया। चौपाइयों यानी जानवरों ने भी एकत्रित होकर एक शेर को अपना राजा बनाया। तभी पक्षियों का जो समूह है वो हिमालय प्रदेश में एक पाषाण के पास एकत्रित होकर मनुष्यों में राजा प्रज्ञायते जाना जाता है, चतुष्पदोच और चौपाइयों में भी। अस्माकं पुनरुत्ति राजा नास्ति, हमारे बीच कोई भी राजा नहीं है। बिना राजा के वासो निवास करना न वर्तते उचित नहीं है। एक को राजा के स्थान पर स्थापित करना चाहिए इति उक्तवन्तः, ऐसा उन लोगों ने कहा। अतः इसके पश्चात परस्पर अवलोक्यंत, एक दूसरे पर दृष्टि डालते हुए एक उल्लुकम दृष्ट्वा, एक उल्लू को देखकर अयम नो रोचते इति उवचन, यह हमको अच्छा लगता है ऐसा उन लोगों ने कहा। अत एक इस, इसके पश्चात एक शकुनी पक्षी ने सभी का आशय जानने के लिए उनके मध्य तीन बार उल्लू के नाम की घोषणा की। तभी एक कौवा ने उठ करके कहा, तिष्ठ तावत, जरा ठहरो, इस समय जब राज्याभिषेक का समय है तब इसके मुख को देखो, क्रोध में इसका मुख कैसा होगा। अनेन ही क्रोधेन अवलोकिता, जब यह क्रोध में होकर के वयम हम लोगों को देखेगा तो तप्त कढ़ाई जड़ते हुए कढ़ाई में डाले गए तिल की भांति हम जहाँ के तहाँ जल जाएंगे। ईदृशो राजा मह्यम न रोचते, इसका राजा राजा बनाना मुझे अच्छा नहीं लगता, इत आ, ऐसा उसने कहा। न मे रोचते, अच्छा नहीं लगता, भद्रम कल्याणकारी भी नहीं लगता। उल्लू राज्याभिषेक, जो कावा है वो कहता है कि उल्लू का राज्याभिषेक मुझको अच्छा नहीं लगता, बिना क्रोध के इसके मुख को देखो, क्रोध में होगा तो कैसा होगा। स एक उक्तवा, वह ऐसा कहकर मह्यम न रोचते, मुझको अच्छा नहीं लगता, मह्यम न रोचते, मुझको अच्छा नहीं लगता, ऐसा विरुवन चिल्लाता हुआ आकाशी आकाश में उत्पतत उड़ गया। उलोको अपि उल्लू भी उत्थाय उठ करके इन धावत उसका पीछा किया। तत् आरंभ तो अनन्य वैरिणी जातो, तभी से वे एक दूसरे के अनन्य वैरिणी, एक दूसरे के शत्रु हो गए। शकुन्या यहाँ पक्षियों ने भी सुवर्ण हंस को अपना राजा बनाया और वो चले गए।
अब देखिए इसी के आगे नृत्य जातकम है, ठीक है? नृत्य जातकम पे भी हम चर्चा कर लेते हैं। क्या है? अतीते प्रथम कल्पे, बीते प्रथम कल्प में चतुष्पदा चौपाइयों ने सिंहम राजा अकुर्वम, शेर को अपना राजा बनाया। अभी आपने पढ़ा कि बीते प्रथम कल्प में चौपाइयों यानी जानवरों ने शेर को अपना राजा बनाया। मत्स्या आनंद मत्स्यम, और मछलियों ने आनंद मछली को अपना राजा बनाया। शकुन्या पक्षियों ने सुवर्ण हंसम, और पक्षियों ने सुवर्ण हंस को अपना राजा बनाया। तस्य पुनः सुवर्ण राजहंस दुहिता हंसपोतिका अतीव रूपवती आसीत। देखिए उस सुवर्ण हंस, तस्य पुनः उस सुवर्ण हंस दुहिता पुत्री, दुहिता का अर्थ होता है पुत्री, तस्य पुनः इसके बाद पुनः सुवर्ण राजहंस जो है उसकी पुत्री हंसपोतिका जिसका नाम है अतीव रूपवती आसीत, अत्यंत रूपवती थी। उस सुवर्ण हंस की पुत्री हंसपोतिका, दुहिता मतलब पुत्री, उस सुवर्ण हंस की पुत्री हंसपोतिका अतीव रूपवती आसीत, अत्यंत सुंदर थी। स तस्मै वर अदातात, सुवर्ण हंस ने उसे वर दिया, वर ददात यानी वर दिया। सा वह आत्मनिरुचितम स्वामी वृणुयात इति, जिसमें उसकी रुचि हो ऐसे स्वामी को अपना वर चुने। स तस्मै वर अददात, सुवर्ण हंस ने उसे वर दिया कि वह आत्मनिरुचितम अपने मनपसंद स्वामी पति का वृणुयात वर्ण करे, यानी वर चुने, अपने मनपसंद पति का वर्ण करे यानी अपने मनपसंद वर खोजे।
हंस राजा तस्यै वरं दत्त्वा, हंसराज ने उसको वर देकर के हिमवती हिमालय प्रदेश में यानी हिमालय शकुनी संघे पक्षियों के संग यानी पक्षियों के गण संपतत के पास उतरा, पक्षियों का जहाँ समूह था वहाँ उतरा। सुवर्ण राजहंस अपनी पुत्री को वर देकर के हिमालय के पास पक्षियों के समूह के पास उतरा, जहाँ विभिन्न प्रकार के हंस मोर पक्षियों का समूह समागत्य एकस्मिन् महति पाषाण तले संपतन, एक बहुत बड़े पाषाण तल यानी पत्थर के तल के पास एकत्रित हुए। हंसराज हंसराज आत्मनः चित्तरुचितम स्वामिकम आगत्य वृणुयात इति दुहितम आदेशित। हंसराज ने अपनी दुहित यानी पुत्री को आदेशित आदेश दिया कि आत्मनः वह अपने चित्तरुचितम मनपसंद स्वामिकम आगत्य आकर के अपने स्वामी का वर्ण करें। देखिए हंसराज ने हंसराज आत्मनः अपनी दुहिताम आदेशम पुत्री को आदेश दिया कि चित्तरुचितम मनपसंद आगत्य मतलब आकर के अपने मनपसंद स्वामी का वर्ण करें। क्या आदेश देते हैं हंसराज सुवर्णहंस अपनी पुत्री को कि दुहिता को आदेश देते हैं कि वह आकर के अपने मनपसंद स्वामी का वर्ण करें। सा वह जो उनकी पुत्री होती है हंसपोतिका, वह शकुन संगे पक्षियों के संगे मतलब पक्षी गण को अवलोकयंती देखती है, ठीक है, दृष्टि डालती है उन पर। मणिवर्ण ग्रीवम मणि के रंग वाले चित्र प्रेक्षणम चित्र दृष्टि मयूरम दृष्टवा, मयूर को देख करके, अयम में स्वामी को भवतु, यह मेरा स्वामी बने, इत्यभाषत, ऐसा उसने कहा। सा, वह जो हंसपोतिका होती है, शकुनी संगे, पक्षियों के संग मतलब पक्षियों के समूह पर अवलोकयंती देखती है और देखते हुए मणिवर्ण ग्रीवम, मणि के रंग के समान गर्दन वाले चित्र प्रेक्षणम और जिसके शरीर पर चित्र बना है, मयूरम दृष्टवा, ऐसे मयूर को देखकर अयम में स्वामी को भवतु, यह मेरा स्वामी बने, इत्यभाषत ऐसा बोली। मयूर अद्यापि, मोर आज भी, अद्यापि मतलब आज भी, त्वामने बलम न पश्यसि, तुम मेरा बल नहीं देखती हो, आज भी त्वामने तुम बलम न पश्यसि, मेरा बल नहीं देखती हो, इति अति गर्वणे, ऐसा अत्यंत गर्व के साथ, ऐसा कहकर अत्यंत गर्व के साथ लज्जा तक्त्वा, लज्जा को त्यक्त्वा मतलब त्याग कर, तन हंतम संकुनि संगे मध्य पक्षो प्रसार नृत्य आरंभ नृत्यम चा प्रच्छिन्नो अभवत, चा प्रच्छिन्नो अभवत मतलब पूरी तरह से नंगा हो गया, यानी बिना वस्त्र का हो गया। ठीक है, कहते हैं कि आज भी तुम मेरे बल को नहीं देखती हो, ऐसा कहकर अति गर्वड़े, अत्यंत गर्व से लज्जा तक्त्वा शर्म को त्याग करके तान्वहंतम तान्वहतः शकुनी संगे, गर्व से लाज को त्याग कर पक्षियों के समूह, शकुनी संगे यानी पक्षियों के समूह के मध्य मतलब बीच में, पक्षियों मतलब पंखों को प्रसार्य मतलब फैलाकर नृत्यम आरंभवान नाचना आरंभ कर दिया। नृत्यम चा अपृच्छो अभवत, और उसके नाचने से पंख फैलाकर वह नाचते हुए क्या हुआ, नग्न हो गया यानी नंगा हो गया। सुवर्ण राजहंस, सुवर्ण राजहंस ने लज्जित लज्जित होकर अस्य नैव हिम, इसके अंदर विनय नहीं है, ही मतलब विनय यानी संकोच नहीं है, न ब्राह्मणम समुत्थाने लज्जा, और न ही इसे पंख को सम उत्थाने, पंखों को उठाने में लज्जा लाज ही है। नासमे गत्र पाए, इस लज्जाहीन को स्वदुहितम दास्यामि, मैं अपनी पुत्री दूंगा, इत्यकथयत, कभी नहीं दूंगा, ऐसा वो कहते हैं। नास में नहीं गत्र प्रत्यय स्वदुहितम दास्यामि, इस लज्जाहीन को मैं अपनी पुत्री नहीं दूंगा, इत कथयत, ऐसा उन्होंने कहा। देख लीजिए एक बार फिर से, देखिए अतीते प्रथम कल्पे, बीते प्रथम कल्प में चौपायों ने शेर को राजा बनाया, मछलियों ने आनंद मछली को, पक्षियों ने सुवर्ण हंस को। इसके बाद पुनः सुवर्ण राजहंस की जो पुत्री है हंसपोतिका, वो अत्यंत रूपवती थी। स तस्मै वर अदादात, सुवर्ण राजहंस ने उसको वर दिया कि वह अपने मनपसंद से अपने स्वामी का वरण करे, यानी अपने लिए पति खोजे। हंसराज उसको वर दे करके हिमालय में पक्षियों के पास उतरे। विभिन्न प्रकार के हंस मोर पक्षियों का समूह एक महती मतलब विशाल पाषाण तल के पास उतरे। हंसराज अपनी मनपसंद स्वामी का
हंसराज आत्मन, हंसराज अपनी दुहिताम आदेशित अपनी पुत्री को आदेश देते हैं कि आगत्य आकर के चित्तरुचितम मनपसंद स्वामी का वृणयात वर्णन करो वर्णन करो। यानी कि हंसराज अपनी पुत्री को आदेश देते हैं कि आकर के मनपसंद स्वामी का वर्ण करो। सा वह पक्षियों के समूह को अवलोकयंती देखती है। मणि वर्णगिणम मणि के रंग वाले गर्दन, चित्र प्रेक्षणम और जिसके शरीर पंखों पर चित्र है, ऐसे मयूरम दृष्टवा मयूर को देखकर अयम में स्वामी भवतु, यही मेरा स्वामी होगा, इत भाष्यत ऐसा वह बोली। मयूर मोर अद्यापि त्वामम बलम न पश्यसि, आज भी तुम मेरा बल नहीं देती। ऐसा कहकर मोर ने अत्यंत गर्व के साथ लाज को त्याग करके सबनी संघे पक्षियों के मध्य पक्षों प्रसार अपने पंखों को फैलाकर नाचना आरंभ कर दिया, जिससे उसका पूरा शरीर नंगा हो गया। सुवर्ण राजहंस लज्जित हुए और वह कहते हैं कि इसके अंदर भी विनय नहीं है। अस्ति न ब्राह्मण समूह उत्थाने लज्जा और ना ही इसे अपने पंखों को सभी के बीच उठाने में लज्जा है। नास में कभी भी मैं अपनी पुत्री को इसे नहीं दूँगा, इत कथ्यत ऐसा उन्होंने कहा। हंसराज तथा परिसर मध्य, हंसराज तभी परिसर मध्य, परिषद के मध्य आत्मन अपने भागिनाए भगिना यानी भांजे हंसपोतकाय जिसका नाम है दुहितम अदादात अपनी पुत्री दे दी। हंसराज ने तभी परिषद के मध्य अपने भांजे हंसपोत को अपनी दुहिता दे दी यानी अपनी पुत्री दे दी। मयूरो हंसपोतिकाम प्राप्य, मोर हंसपोतिका को प्राप्त न कर पाने से लज्जित और लज्जित होकर तस्मात् स्नानात् पालित वहाँ से भाग जाता है। हंसराजो अपि हृष्ट मानस स्वगृहम अगच्छत। हंसराज भी हृष्ट मानस यानी प्रसन्नचित मन से, खुश मन से स्वगृहम अपने घर अगच्छत चला गया। हंसराज तभी परिसर के मध्य में अपने भांजे हंसपोत को अपनी दुहिता दे दी यानी अपनी पुत्री दे दी। मोर हंसपोतिका को न प्राप्त करने से लज्जित होकर के वहाँ से भाग जाता है। हंसराज भी हृष्ट मानस प्रफुल्लित मन से, खुश मन से अपने घर को चला गया। यहाँ पर जातक कथा समाप्त होता है। अगले पाठ की ओर हम बढ़ते हैं। अगला पाठ आप में दिया गया है जो भी नृपति दिलीप, ये भी चैप्टर आपके में नहीं है सामान्य हिंदी वालों में, ठीक है, इसे आपको नहीं पढ़ना है। आगे हम पढ़ते हैं महर्षि दयानंद, यह भी आपके में नहीं है, ठीक है। अगला जो चैप्टर है इस पर भी सुभाषित रत्नानी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, इसे हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये अत्यंत महत्वपूर्ण है और इसे आप जरूर पढ़ के जाइएगा। ये चूँकि एक ही श्लोक आपके पाठ्यक्रम में है और एक श्लोक और एक गद्यांश आता है, इसलिए आप इसे जरूर पढ़िएगा।
पाठ्य पुस्तक में संकलित संस्कृत खंड का आठवां अध्याय सुभाषित रत्नानि अर्थात सुभाषित रूपी रत्न। इस शीर्षक के संपूर्ण पद्यांश का हिंदी अनुवाद हम आपसे साझा करेंगे। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपके लिए परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। इस शीर्षक को प्रारंभ करने से पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि यह शीर्षक जो है वो परीक्षा की दृष्टि से वाकई बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस शीर्षक से हर साल कोई ना कोई पद्यांश परीक्षा में पूछा जाता है और एक पद्यांश आपको दिया जाता है और इसका हिंदी अनुवाद आपको करना होता है। इसलिए आप इस शीर्षक को अत्यंत महत्वपूर्ण मानते हुए इसे बहुत ही अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही आपसे अनुरोध है कि आप अपनी पुस्तक को भी अपने साथ लेकर बैठें ताकि आप कठिन शब्दों को कहीं लिख लें और साथ ही हिंदी अनुवाद को भी कहीं कॉपी पे लिख लें, क्योंकि यह जो शीर्षक है वह हर साल परीक्षाओं में लगभग आया ही है। तो आइए देखते हैं सुभाषित रत्नानी अर्थात सुभाषित रूपी रत्न नामक जो श्लोक नामक जो शीर्षक है उसके संपूर्ण श्लोक का हिंदी अनुवाद। पहला श्लोक जो कि इस प्रकार है, भाषासु मुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती, यानी भाषासु मतलब भाषाओं में, मुख्या मतलब मुख्य, मधुरा मतलब मधुर, दिव्य मतलब दिव्य, गीर्वाण भारती अर्थात देववाणी, यानी देववाणी किसे कहा जाता है? तो देववाणी जो है वो संस्कृत को कहा जाता है। ठीक है। तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मात् अपि सुभाषितम। तस्या ही मधुरम काव्यम, काव्यम मतलब काव्य, तस्मात् अपि यानी उससे भी अधिक, सुभाषितम, सुभाषितम यानी सुंदर उक्ति या वचन। पहले श्लोक का अर्थ आप देखेंगे, कहता है कि गीर्वाण भारती अर्थात जो देववाणी संस्कृत है वह समस्त भाषाओं में मुख्य, मधुर और दिव्य है। तस्या ही मधुरम काव्यम तस्माद अपि सुभाषितम, निश्चित रूप से उसका काव्य मधुर है, तस्माद अपि सुभाषितम, और उससे भी अधिक मधुर उसकी सुंदर उक्ति है अर्थात वचन है। कहता है कि जो देववाणी संस्कृत है वह समस्त भाषाओं में मुख्य, मधुर तथा दिव्य है। उसका जो काव्य है वह मधुर है और उससे भी अधिक मधुर उसकी सुंदर उक्तियां हैं अर्थात वचन है। अगला जो आपका है श्लोक उसका अर्थ आप देखेंगे, सुख अर्थिना कुतो विद्या। सुख अर्थिना मतलब सुख चाहने वाले को, कुतो मतलब कहाँ, विद्या मतलब विद्या, कुतो विद्यार्थिना सुखम, विद्यार्थिना मतलब विद्या प्राप्त करने वाले को।
सुख अर्थी, सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम। कहता है कि सुख चाहने वाले को तजेत मतलब त्याग देना चाहिए, विद्याम मतलब विद्या, विद्यार्थी वा तजेत सुखम, और विद्या चाहने वाले को वा तजेत मतलब त्याग देना चाहिए, सुखम मतलब सुख। जो सेकंड श्लोक है उसमें कहता है कि सुख अर्थिन कुतो विद्या, सुख चाहने वाले व्यक्ति यानी जो सुख की चाहत रखते हैं उनको विद्या कहाँ। कुदो कुतो विद्यार्थिनम सुखम। आगे कहता है कि विद्या प्राप्त करने वाले को, यानी विद्यार्थिना मतलब विद्या प्राप्त करने वाले को सुख कहाँ, सुख चाहने वाले को विद्या कहाँ और विद्या चाहने वाले को सुख कहाँ। सुख अर्थी सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, यानी सुख चाहने वाले को विद्याम तजेत यानी कि विद्या का त्याग कर देना चाहिए। कहता है कि सुख चाहने वाले को विद्या त्याग देनी चाहिए, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम, और विद्यार्थी को सुख त्याग देना चाहिए। सिंपल अर्थ आप समझेंगे। कहते हैं कि सुख चाहने वाले को विद्या कहा और विद्या चाहने वाले को सुख कहा। सुख चाहने वाले को विद्या तजेत मतलब त्याग देना चाहिए और विद्यार्थी को सुख त्याग देना चाहिए। जल बिंदु निपातीन क्रमशः पूर्यते घट, स हेतु सर्व विद्यानाम धर्मस्य च धनस्य च। कहता है कि जल बिंदु निपातीन, निपातीन अर्थात गिरने से, जल बिंदु अर्थात जल की बूंदें गिरने से क्रमशः मतलब लगातार, लगातार जल की बूंदें गिरने से पूर्यते घट, पूर्यते मतलब भर जाता है, घटा मतलब घड़ा, लगातार जल की बूंदों के गिरने से घड़ा भर जाता है। स हेतु सर्व विद्यानाम धर्म च धनश्च च। आगे कहता है कि स हेतु यानी यही समस्त विद्याओं, धर्म और धन का कारण है, अर्थात थोड़ा थोड़ा करके ही विद्या, धर्म और धन का संचय होता है। जिस प्रकार कहता है कि क्रमशः यानी लगातार जल की बूंदों के गिरने से घड़ा भर जाता है, यानी कि जो जल की बूंदें होती हैं वो बूंद बूंद गिरने से क्या होता है कि घड़ा भर जाता है। उसी प्रकार यही जो, यही चीजें जो हैं वह विद्या, धर्म और धन के लिए भी लागू होती है। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि थोड़ा थोड़ा करके ही विद्या, धर्म और धन का संचय होता है।
काव्य शास्त्र विनोदेन यानी काव्य और शास्त्र की चर्चा रूपी मनोरंजन से कालो गच्छति धीमताम, गच्छति मतलब जाता है, कालो अर्थात समय, धीमताम अर्थात बुद्धिमानों का। आगे कहता है वैशनेन च मूर्खाणाम निद्रयाय कलहेन वा। वैसनेन मतलब बुरी आदत से, मूर्खाणाम मतलब मूर्खों का या मूर्ख व्यक्तियों का, निद्रया मतलब सोने, कलहेन मतलब लड़ाई झगड़ा। कहता है कि काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम, धीमताम अर्थात जो बुद्धिमान होते हैं उनका समय काव्य शास्त्र विनोदेन चर्चा रूपी मनोरंजन में गच्छति मतलब जाता है समय। जो बुद्धिमान होते हैं उनका जो समय होता है वह काव्य शास्त्र रूपी चर्चा के मनोरंजन में जाता है या व्यतीत होता है। व्यसनीन च मूर्खाणाम निद्रा कलहेन वा, और मूर्ख व्यक्ति जो होता है, मूर्खाणाम मतलब मूर्ख व्यक्ति का जो समय होता है वह व्यसनीन मतलब बुरी आदतों, निद्रा सोने, कलहेन वा और लड़ाई झगड़ों में व्यतीत होता है। यानी जो बुद्धिमान लोग होते हैं उनका जो समय होता है वह काव्य और शास्त्र की चर्चा रूपी मनोरंजन में बीतता है, और जो मूर्ख व्यक्ति होता है उनका जो समय होता है वह बुरी आदतों, सोने और लड़ाई झगड़े में ही बीतता है। न चौर हार्यम न च राजहार्यम न भातृभाज्यम न च भारकारी वै कृते वर्धते एव नित्यम विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। कहता है कि चौर हार्यम अर्थात चोर द्वारा चुराया जा सकता है, न मतलब नहीं, न च राजहार्यम, राजहार्यम मतलब राजा द्वारा छीना जा सकता है, न भातृभाज्यम, भातृभाज्यम मतलब भाइयों द्वारा बांटा जा सकता है, न च भारकारी, भारकारी अर्थात भारकारक यानी भारी, वही कृते वर्धते, वही मतलब खर्च करने से, वर्धते मतलब बढ़ता है, नित्यम मतलब हमेशा। विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम, सर्वधनम प्रधानम मतलब सभी धनों में प्रधान है। कहता है कि जो विद्या है ऐसा है कि न चौर हार्यम न च राजहार्यम, ऐसा विद्या धन है जो जिसे न चोर चुरा सकता है, न राजा छीन सकता है, न भारती भाज्यम न च भारकारी, न भाई द्वारा बांटा जा सकता है और ना ही भारकारक है। वही कृते वर्धते एव नित्यम। नित्यम मतलब हमेशा, व्यय करने से बढ़ता है। विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम, इसलिए जो विद्याधन है वह सभी धनों में प्रधान है। आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जो विद्याधन है वह सभी धनों में प्रधान है, क्योंकि न चोर इसे चुरा सकता है, न राजा द्वारा इसे छीना जा सकता है, न भाइयों द्वारा इसका बंटवारा होता है, न ही यह भार कारक होता है और हमेशा बांटने से या खर्च करने से यह बढ़ता है। परोक्षे कार्य हंतारम प्रत्यक्षे प्रियवादिनम वर्जेत तादृशम मित्रम विष्ट कुंभ पयोमुखम। परोक्षे अर्थात पीठ पीछे, कार्य हंतारम यानी कार्य को नष्ट करने वाले, प्रत्यक्ष मतलब सामने, प्रियवादिनम प्रिय बोलने वाले, वर्जितादृशम, वर्जित तादृशम मतलब त्याग देना चाहिए, तादृशम मतलब वैसे ही, विश्व कुंभम यानी विष के घड़े को, पयोमुखम, पयोमुखम मतलब मुख में या ऊपरी हिस्से में दूध वाले। कहता है कि जो कहता है कि पीठ पीछे कार्य हंतारम यानी कार्य को नष्ट करने वाले, प्रत्यक्ष प्रियवादिनम और सामने प्रिय बोलने वाले, मित्र मतलब मित्र को वर्जित तादृशम वैसे ही त्याग देना चाहिए जिस प्रकार विषकुंभ हम पयोमुखम, जिस प्रकार मुख में या ऊपरी हिस्से में दूध वाले विष के घड़े को हम क्या करते हैं, त्याग देते हैं। एक बार पुनः देखेंगे, कहता है कि पीठ पीछे कार्य को नष्ट करने वाले, सामने प्रिय बोलने वाले मित्रों को वैसे ही त्याग देना चाहिए जिस प्रकार मुख में या ऊपरी हिस्से में दूध वाले विष के घड़े को त्याग दिया जाता है।
अगला जो है कि उदेति सविता ताम्र स्तारम एवास्त एतमेति च संपत्तो च विपत्तो च महत्ता एक रूपता। उदेति यानी उदित होता है, सविता मतलब सूर्य, ताम्र मतलब तांबे के रंग का अर्थात लाल रंग का, अस्त एति और अस्त होता है तब भी, संपत्तो यानी संपत्ति हो चाहे विपत्तो विपत्ति हो, महत्ता जो महान पुरुष होते हैं एक रूपता समान रूप में होते हैं। अब इसका अर्थ देखते हैं। कहते हैं कि सूर्य उदय होता है, उदेति उदय होता है, सविता मतलब सूर्य, सूर्य उदय होता है या अस्त होता है, दोनों ही समय ताम स्तारम लाल होता है। सूर्य उदय के समय लाल होता है और अस्त के समय भी लाल होता है। इसी प्रकार जो महान पुरुष होते हैं वह संपत्ति हो चाहे विपत्ति हो एक रूप में होते हैं, यानी समान भाव से रहते हैं। अगला क्या है? विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशाम परिप्रेरणाय खलस्य साधु विपरीत ज्ञानम दानाय च रक्षणाय। विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परिप्रेरणाय खलस्य, खल मतलब होता है दुष्टों की, दुष्टों की जो विद्या होती है वह विवाद के लिए होती है, यानी झगड़े के लिए होती है। कहा गया इस श्लोक में कि जो खल मतलब दुष्ट होते हैं उनकी विद्या क्या होती है? झगड़े के लिए होती है। धनम मदाय और धन मद के लिए, शक्ति और जो शक्ति होती है वो परेशान दूसरों को परिप्रेरणाएं पीड़ा पहुंचाने के लिए होती है। दुष्ट की विद्या विवाद के लिए, धन मद के लिए, शक्ति दूसरों को पीड़ा पहुंचाने के लिए होती है। इसके विपरीत जो साधु होते हैं, सज्जन होते हैं, उनकी विद्या ज्ञान के लिए होती है, धन जो होता है वो दान के लिए होता है और शक्ति जो होती है वह दूसरों की रक्षा के लिए होती है। एक बार फिर से देख लीजिए, इस श्लोक में कहा गया है कि जो दुष्ट होते हैं उनकी विद्या विवाद के लिए, धन मद के लिए, शक्ति दूसरों को पीड़ा पहुंचाने के लिए होती है। इसके विपरीत जो साधु लोग होते हैं, जो सज्जन होते हैं, उनकी जो विद्या होती है वो ज्ञान के लिए होती है, धन जो होता है वो दान के लिए होता है और जो शक्ति होती है वह दूसरों की रक्षा के लिए होती है। अगला जो प्रश्न, सॉरी, अगला जो आपका श्लोक है वो इस प्रकार है कि सहसा विदित न क्रिया विवेकम परम आपदा पदम वेणुते ही विमस कारणम गुणलुब्धा स्वयमेव संपदा। सहसा मतलब एकाएक यानी अचानक, विदित मतलब करना चाहिए, न मतलब नहीं, क्रिया मतलब कार्य को, विवेक मतलब विवेक के साथ, परम आपदा, परम आपदा मतलब भयंकर आपदा को, ठीक है। अगला है वेणुते यानी वर्ण करती है, विमस कारणम, विमस कारणम मतलब विचार कर कार्य करने वाली, यानी विमस कारणम मतलब सोच समझ कर कार्य करने वालों को। गुण लुब्धा गुणों की लोभी स्वयमेव संपदा यानी संपत्तियां यानी लक्ष्मी। देखिए, अचानक से जो बिना सोचे समझे किसी भी कार्य को करते हैं वह परम आपदा को स्थान देते हैं, यानी बिना विचार किए कार्य को नहीं करना चाहिए। सहसा विदितम न क्रियाम, सहसा मतलब अचानक से किसी भी कार्य को नहीं करना चाहिए। बिना सोचे समझे जो कार्य करते हैं वो परम आपदम, परम आपत्तियों का को क्या करते हैं, स्थान देते हैं। इसके विपरीत जो विमर्श कारणम, जो सोच समझ करके कार्य करने वाले होते हैं, ऐसे व्यक्तियों को गुणों की लोभी स्वयं संपत्ति यानी लक्ष्मी विड़ुते ही वर्ण करती हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, कहते हैं कि अचानक से बिना सोचे समझे कोई कार्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से परम आपदा आने की संभावना रहती है। इसके विपरीत जो सोच समझकर कार्य करते हैं उन्हें गुणों की लोभी स्वयं संपत्ति यानी लक्ष्मी जो है उनका वर्ण करती है, जो सोच समझ के कार्य करते हैं। अगला देखिए, वज्रदपि कठोराणी मृदुनि कुसुमदपि लोकोत्तराम चेतांसी को नोन विज्ञातु अर्हति।
वज्रदपि यानी वज्र से भी, कठोराणी कठोर, मृदुनी मधुर, कुसुमदपि कुसुम मतलब फूल और फूल से भी ज़्यादा मृदु कोमल। लोकोत्तराणाम, लोकोत्तर लोक उत्तराणाम मतलब होता है अलौकिक व्यक्तियों को यानी महापुरुषों के, चेतांसी मतलब मन को, विज्ञात अहर्ति जान सकता है, को मतलब कौन। देखिए इसका अर्थ क्या है, असाधारण जो व्यक्ति होते हैं, जो महापुरुष होते हैं, उन व्यक्तियों के वज्र से भी ज़्यादा कठोर और फूल से भी ज़्यादा कोमल चेतांसी मतलब मन को कौन जान सकता है, कौन जान सकता है। लोकोत्तराणाम यानी जो महापुरुष होते हैं उनके वज्र से भी ज़्यादा कठोर, फूल से भी ज़्यादा कोमल मन को कौन जान सकता है। प्रियार्थी य सुचरितम पितरम सपुत्रो यद भर्तुरेव हिम इच्छति तत्कलत्रम तनीम आपदि सुखे च समक्रियम यद एतत्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते। प्रियार्थी मतलब प्रसन्न करता है, यह मतलब जो, सुचरित्र मतलब अपने अच्छे चरित्र से, पितरम मतलब पिता को, स मतलब वह, पुत्रो मतलब पुत्र, यद भर्तुरेव भर्तुरेव भर्तु एव पति का ही हित इच्छति हित चाहती है, तत्कलत्रम ठीक है, तनी आपदी तत् मित्रम आपदी, तत् मतलब वह, मित्रम मतलब मित्र, आपदी मतलब आपत्ति में, सुखे मतलब सुख, च समक्रियम यद सुख में समक्रिय मतलब समान भाव से, एत त्रय यह तीनों जगती मतलब संसार में पुण्यकृतो पुण्यवान को ही लभन्ते मतलब प्राप्त होते हैं। अब देखिए अर्थ को देखते हैं। जो पुत्र अपने जो पुत्र अपने अच्छे आचरण से पिता को प्रसन्न करता है, जो पति के ही हित को चाहती है ऐसी पत्नी, और ऐसा मित्र जो सुख हो चाहे दुख समान भाव से रहता है, यह तीनों इस संसार में पुण्यवान को ही लभन्ते मतलब प्राप्त होते हैं। कामना दुग्धे विप्रस लक्ष्मी कृते सुते दुख कृतम या हिन अस्ति सुधाम शांतम मातरम मंगलाम धेनु धीरा सुनित्यम वाचमाहु। देखिए कामना मतलब इच्छाओं को, दुग्धे मतलब पूर्ण करती है, विप्रक्रस अलक्ष्मी मतलब अलक्ष्मी को दूर करती है यानी दरिद्रता को दूर करती है, कृति मतलब यश, सुते मतलब जन्म देती है, या हीन स्थिति मतलब नष्ट करती है, सुधाम शांता मातरम मंगलाम धेनु धीरा सुनित्याम, सुनित्याम मतलब सत्य एवं प्रिय, वाच माहू। देखिए अर्थ क्या है इसका। विद्वानों ने शुद्ध शांत और संपूर्ण कल्याणों को जन्म देने वाली सत्य एवं प्रिय वाणी को ऐसी धेनु मतलब गाय कहा है जो समस्त इच्छाओं को पूर्ण करती है और अलक्ष्मी यानी दरिद्रता को दूर करती है, यश में वृद्धि करती है और पापों को नष्ट करती है। देखिए एक बार, शुद्ध शांत और संपूर्ण कल्याणों को जन्म देने वाली सत्य एवं प्रिय वाणी को विद्वानों ने ऐसी गाय कहा है जो समस्त इच्छाओं को पूर्ण करती है, अलक्ष्मी यानी दरिद्रता को दूर करती है, कृति यानी यश में बढ़ोतरी करती है और दुहितम यानी पापों को हिंद अस्थि नष्ट करती है। आगे क्या है? व्यतिजति पदार्थ अंतरः को अपि हेतु न खलु बहिरूपांत प्रेत्यः संयत्ते विकसति ही पत उद्यको पुंडरीकम द्रवती च हिम चंद्रकांतः। व्यतिजति का अर्थ होता है मिलाता है, आंतरः मतलब आंतरिक, पदार्थ मतलब पदार्थ, को अपि मतलब कोई, हेतु मतलब कारण, न खलु बहिरूपाधीन, बहिरुपाधीन का मतलब होता है बाह्य कारणों पर, प्रत्यय संश्रित्य, संश्रित्य मतलब आश्रित होता है, विकसती मतलब विकसित होती है, पतंग उद्यको पुंडरीकम सूर्य के उदय होने पर, द्रवती यानी पिघलती है, हिम उद्गते चंद्रमा के निकलने पर। अब देखिए अर्थ देखते हैं। कोई आंतरिक कारण ही पदार्थों को परस्पर मिलाता है। निश्चय ही प्रेम बाह्य कारणों पर आश्रित नहीं होता है। कोई आंतरिक कारण ही पदार्थों को आपस में मिलाता है। निश्चय ही जो प्रेम है वो बाहरी कारणों पर आश्रित नहीं होता है, क्योंकि सूर्य उदय होने पर विकसती ही पंग उदयो पुंडरीकम, पतंग यानी सूर्य उदय होने पर विकसती ही विकसित होता है, पुंडरीकम कमल, सूर्योदय होने पर कमल खिलता है और चंद्रमा के उदय होने पर चंद्रकांत यानी चंद्रमा के उदय होने पर चंद्रकांत मणि द्रवती पिघलती है। कहते हैं कि कोई आंतरिक कारण ही पदार्थों को मिलाता है, प्रेम बाह्य कारणों पर निर्भर नहीं होता। सूर्य के उदय होने पर पुंडरीकम कमल विकसती मतलब विकसित होता है और चंद्रमा के उदय होने पर चंद्रकांत मणि द्रवती पिघलती है। अगला देखेंगे, अगला जो है वो इस प्रकार है कि निदंतु नीति निपुणा यदि वा स्तुवन्तु लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु वा यशिष्ठम अद्यैव मरस्तु युगांतरे वा न्यायात् पत प्रविचलन्ति पदम न धीरा। निदंतु निदंतु नीति निपुणा, नीति में निपुण लोग, निदंतु मतलब निंदा करें, यदि वा स्तुवन्तु या स्तुति करें, लक्ष्मी मतलब लक्ष्मी, समाविशतु लक्ष्मी आए या अपनी इच्छा अनुसार गच्छतु चली जाएं, अद्यैवम
आज ही मरण अस्तु युगांतरेवा, चाहे आज ही मृत्यु हो चाहे युगों के बाद हो। न्यायात पतः, न्याय पर चलने वाले प्रचलंत पदम न धीरा, जो धीर पुरुष होते हैं वो विचलित नहीं होते हैं। देखिए इसके अर्थ को देखते हैं। नीति में निपुण, निंदा करें या स्तुति करें, लक्ष्मी आए या अपनी इच्छा अनुसार चली जाए, चाहे आज ही मृत्यु हो चाहे युगों के बाद हो, धैर्यशाली जो पुरुष होते हैं, धैर्यशाली जो पुरुष होते हैं वह अपने न्याय से पल भर के लिए भी विचलित नहीं होते हैं। ठीक है, इसका अर्थ आप लिखेंगे। ऋषियों राक्षसी माहु वाज उदम दीप्त्यो सा योनि सर्ववर्णाम सा ही लोकस्य निहंतम। उदम दीप्त्यो का अर्थ होता है मत वाले और अहंकारी की योनि उत्पन्न करने वाली। नृति का अर्थ है विपत्ति। देखिए अर्थ, ऋषियों ऋषियों ने अहंकारी और उन्मत्त व्यक्तियों की वाणी को राक्षसी वाणी कहा है। वह समस्त वैरों को यानी झगड़ों को उत्पन्न करने वाली होती है और समस्त विपत्ति का कारण होती है। ऋषियों ने अहंकारी और उन्मत्त वाणी को राक्षसी वाणी कहा है क्योंकि वह सभी झगड़ों को उत्पन्न करने वाली होती है, लोकस्य निहृतु और संसार की विपत्ति का कारण होती है।
देखिए नौवें चैप्टर की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अब तक अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा हो तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही आप लाइक के बटन को जरूर दबा दें ताकि आपके द्वारा हमें एक छोटा सा सपोर्ट मिल जाए। चलिए बिना किसी देरी के हम आगे की हिंदी अनुवाद को देखते हैं। महामना मालवी जो कि नौवां चैप्टर है और ये भी महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से। महामना मालवी यानी महामना मालवीय जी के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। महा अस्मिन मदन मोहन मालवीय जन्म प्रयागे प्रतिष्ठित परिवारों अभवत्। महा अस्मिन मदन मोहन मालवीय का जन्म प्रयाग के प्रतिष्ठित परिवार में हुआ था। अस्य पिता, इनके पिता पंडित वज्रनाथ मालवीय संस्कृत सम्मान्य विद्वान आसीत। इनके पिता पंडित वज्रनाथ मालवीय संस्कृत के सम्मानित विद्वान थे। अयम इन्होंने प्रयागे, प्रयाग में ही, एव मतलब ही, अयम इन्होंने प्रयागे एव प्रयाग में ही संस्कृत पाठशालायाम संस्कृत पाठशाला, राजकीय विद्यालय, राजकीय विद्यालय और म्योर सेंट्रल महाविद्यालय से शिक्षा प्राप्त कर अत्रैव यहीं राजकीय विद्यालय, राजकीय विद्यालय में अध्यापन पढ़ाना आरंभवान प्रारंभ कर दिया। इन्होंने प्रयाग में ही संस्कृत पाठशाला, राजकीय विद्यालय, म्योर सेंटर महाविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की, यानी यहीं से पढ़े और यहीं राजकीय विद्यालय में पढ़ाना प्रारंभ किया। युवक मालवीय, युवक मालवीय ने स्वीकेन अपने प्रभावपूर्ण भाषणेन, प्रभावपूर्ण भाषण से जनानाम लोगों के मनांसी मन को अमोहयत मोह लिया। युवक मालवीय ने अपने प्रभावपूर्ण भाषण से लोगों के मन को मोह लिया। अतः इसलिए अस्य इनके सुहृद मित्रों ने तम इनको प्राग विवाद पदवी, वकील की पदवी, प्राग विवाद मतलब वकील, पदवी मतलब पदवी को प्राप्य मतलब प्राप्त करके देशस्य श्रेष्ठतम देश की श्रेष्ठ सेवा कर्तुम करने के लिए प्रेरितवन्तः प्रेरित किया।
इसलिए इनके मित्रों ने इन्हें वकील की पदवी प्राप्त करके देश के श्रेष्ठ सेवा करने के लिए प्रेरित किया। तद अनुसारम तद अनुसार अयम इन्होंने विधि कानून की परीक्षा उत्तीर्ण, कानून की परीक्षा उत्तीर्ण कर प्रयाग प्रयाग के उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय में प्राग विवाह कर्म वकालत प्रारंभ किया। विधि विधि यानी कानून, प्रकृष्ट ज्ञानेन के उत्तम ज्ञान, मधुर आलापेन, मधुर बातचीत तथा उदार व्यवहारेण, उदार व्यवहार के कारण चायम शीघ्रमेव, यह शीघ्र ही मित्राणाम मित्रों के न्यायाधीश च और न्यायाधीशों के सम्मान भाजत अभवत, मित्रों और न्यायाधीशों के सम्मान के पात्र बन गए। तद अनुसार इन्होंने कानून की परीक्षा उत्तीर्ण करके प्रयाग के उच्च न्यायालय में वकालत का कार्य प्रारंभ कर दिया। कानून विधेय मतलब होता है कानून, कानून के प्रकृष्ट ज्ञान, अपने मधुर आलापेन यानी बातचीत तथा उदार व्यवहारेण तथा उदार व्यवहार के कारण चायम शीघ्र ही मित्राणाम मित्रों और न्यायाधीशों के बीच ये सम्मान के पात्र बन गए। अगला देखिए जो गद्यांश है इस प्रकार है कि महापुरुषा लौकिक प्रलोभने बंधा नियत लक्ष्या कदापि भ्रजन्त्य। महापुरुष लौकिक यानी संसारी प्रलोभन में बंधा मतलब बन करके नियत लक्ष्यान अपने नियत लक्ष्य से कदापि कभी भी भ्रजन्ति विचलित नहीं होते हैं। महापुरुष लौकिक प्रलोभन में बंद करके अपने नियत लक्ष्य से कभी भी विचलित नहीं होते हैं। देश सेवा अनुरक्त, देश सेवा में अनुरक्त अयम यह युवा, यह किसके लिए प्रयोग किया गया है? महामना मालवीय के लिए। देश सेवा में अनुरक्त अयम युवा, यह युवा उच्च न्यायालय से उच्च न्यायालय के परिधो स्नातुम नास अक्नोत्, परिधि में नहीं रह सका। देखिए महापुरुष संसारिक प्रलोभन में बधा मतलब बंद कर अपने नियत लक्ष्य से कभी भी विचलित नहीं होते। देश सेवा में अनुरक्त अयम यह युवा उच्च न्यायालय की परिधि में नहीं रह सका। पंडित मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय प्रभृति अन्य राष्ट्रनायक सह सो अपि देशस्य स... एक सेकेंड देखिए, पंडित मोतीलाल नेहरू, पंडित मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय अन्य भी प्रभृति अन्य जो राष्ट्रनायक थे, सह सात सो अपि यह भी देशस्य स्वतंत्र संग्रामे अवतरितः, देश के स्वतंत्रता संग्राम में उतरे। पंडित मोतीलाल नेहरू, राजा लाला लाजपत राय अन्य राष्ट्रनायकों के साथ यह भी देश के स्वतंत्रता संग्राम में उतरे। देहल्याम दिल्ली त्रयोविंशतम में दिल्ली में तेईसवें कांग्रेस अधिवेशन कांग्रेस अधिवेशन में अध्यक्ष पदम अलंकृतवान, अध्यक्ष पद को अलंकृत किया। देहल्याम दिल्ली के तेईसवें कांग्रेस अधिवेशन में इन्होंने अध्यक्ष पद को, कांग्रेस के अध्यक्ष पद को अलंकृत किया। देखिए, दिल्ली के तेईसवें कांग्रेस अधिवेशन में इन्होंने कांग्रेस के अध्यक्ष पद को अलंकृत किया। रोलेट एक्ट इत्वाख्यानेन विरोधे अस्य ओजस्वी भाषणं श्रुत्वा आंग्ल शासका भीता जाता। भीता मतलब डर, आंग्ल मतलब अंग्रेज, शासका मतलब शासक, श्रुत्वा मतलब सुन करके। रोलेट एक्ट के खिलाफ विरोध मतलब खिलाफ विरोध इनके ओजस्वी भाषण को सुन करके अंग्रेजी शासक डर जाता है, भयभीत हो गए। बहुवारम बहुत बार कारागारे जेल में निक्षिप्तो अपि जाने के बाद भी अयम यह वीरः मतलब वीर देश सेवा व्रत न ताज्यते न त्यज्यते, देश सेवा का व्रत न त्यज्यते नहीं छोड़ा। बहुत बार कारागार में जाने के बाद भी इस वीर ने देश सेवा का व्रत नहीं छोड़ा। हिंदी संस्कृत आंग्ल भाषासु, हिंदी संस्कृत और आंग्ल मतलब अंग्रेजी भाषा पे अस्य समान अधिकार आसीत, अस्य मतलब इनका समान अधिकार था। हिंदी हिंदू हिंदुस्तान उत्थानाय, हिंदी हिंदू और हिंदुस्तान के उत्थान के लिए अयम इन्होंने निरंतर प्रयत्न अकुर्वत, निरंतर प्रयत्न किया। शिक्षा एवं शिक्षा से ही देशे समाजे, देश और समाज में नवीन प्रकाश, नवीन प्रकाश का उदयति उदय होता है। अतः इसलिए श्री मालवी श्री मालवी ने वाराणस्याम वाराणसी में काशी विश्वविद्यालय स्थापना अकरोत, काशी विश्वविद्यालय की स्थापना की। एक बार पूरे को देख लेते हैं, फिर समझते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए, महाअश्विन मदन मोहन मालवीय का जन्म प्रयाग के प्रतिष्ठित परिवार में हुआ था। इनके पिता पंडित ब्रजनाथ मालवीय संस्कृत के सम्मानित विद्वान थे। इन्होंने प्रयाग में ही संस्कृत पाठशाला, राजकीय विद्यालय, म्योर सेंटर महाविद्यालय से शिक्षा प्राप्त करके यहीं राजकीय विद्यालय में पढ़ाना आरंभ किया। युवक मालवीय ने अपने प्रभावपूर्ण भाषण से लोगों के मन को मोह लिया। अतः इनके मित्रों ने इन्हें वकील की पदवी प्राप्त कर देश की श्रेष्ठ सेवा करने के लिए प्रेरित किया। तदनुसार इन्होंने कानून की परीक्षा उत्तीर्ण करके प्रयाग में स्थित उच्च न्यायालय में वकालत का कार्य प्रारंभ कर दिया। कानून के प्रकृष्ट ज्ञान, मधुर बातचीत, उदार व्यवहार से यह शीघ्र ही मित्रों और न्यायाधीशों के सम्मान के पात्र बन गए। आगे देखते हैं। महापुरुष लौकिक प्रलोभन यानी संसारिक प्रलोभन में बंद करके अपने नियत लक्ष्य से कभी भी भ्रमित नहीं होते। देश सेवा में अनुरक्त यह युवक उच्च न्यायालय की परिधि में नहीं रह सका, यानी उच्च न्यायालय इन्होंने छोड़ दिया। पंडित मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, अन्य राष्ट्रनायकों के साथ यह भी देश के स्वतंत्रता संग्राम में उतरे। दिल्ली के कांग्रेस के तेईसवें अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष पद को इन्होंने अलंकृत किया। रोलेट एक्ट के खिलाफ इनके ओजस्वी भाषण को श्रुत्वा मतलब सुन करके अंग्रेज शासक भयभीत हो गए। अनेक बार जेल में जाने के बाद भी यह युवक देश सेवा के व्रत को नहीं त्यागा। हिंदी, संस्कृत, आंग्ल भाषा पर इनका समान अधिकार था। हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान के उत्थान के लिए इन्होंने निरंतर प्रयत्न किया। शिक्षा से ही देश समाज में नए प्रकाश का उदय होता है। अतः श्री मालवीय ने वाराणसी में काशी विश्वविद्यालय की स्थापना की। अस्य निर्माणाय, इसके निर्माण के लिए अयम जनानाम, इन्होंने लोगों से धनम अयाचत, धन मांगा, जनाश्च, और लोगों ने महाअत्मिन, महान यज्ञ में, ज्ञान यज्ञ यानी महान ज्ञान यज्ञ में प्रभुतम धन अस्मे प्राक्षण, इनको बहुत सा धन दिया। तेन निर्मितो अयम विशाल, उससे निर्मित यह विशाल विश्वविद्यालय भारतीयों की दानशीलता और श्री मालवीय के यश के रूप, यश की प्रतिमूर्ति के रूप में विभाति आज भी सुशोभित हो रहा है। अस्य निर्माणाय, इसके निर्माण के लिए इन्होंने लोगों से धन मांगा। लोगों ने महान ज्ञान यज्ञ के लिए बहुत सारा धन दान किया। तेन निर्मितो, उससे निर्मित यह विशाल विश्वविद्यालय भारतीयों की दानशीलता श्री मालवीय जी के यश के प्रतिमूर्ति के रूप में सुशोभित होता है। साधारण स्थितों को अपि जन महत्ता उत्साहेन मनस्तित्वं पौरुषं च असाधारण कार्यं कर्तुम अक्षमा इतो दर्शयते मनीषी मूर्धन्य मालवीय। साधारण स्थिति में रहते हुए, ठीक है, साधारण स्थितो अपि जनः, साधारण स्थिति वाला भी जन मतलब व्यक्ति, महान उत्साहेन, महान उत्साह, मन स्त्वया और अपने पुरुषार्थ असाधारण कार्यम कर्तुम अक्षम, असाधारण कार्य करने में सक्षम है। इतो दर्शयते, यह दर्शाता है मनीषी मूर्धन्य मालवी, मनीषी मूर्धन्य मालवी यानी विद्वान मालवीय जी के द्वारा। देखिए, साधारण स्थिति में रहकर भी अपने महान उत्साह से, अपने पौरुष और विचारशीलता के आधार पर असाधारण कार्य भी हो सकता है। इस बात को विद्वानों में श्रेष्ठ मालवीय जी ने दर्शाया है। एतर्थमेव जनास्तम महामना इति उपाधि अति आरंभवान। इसीलिए लोगों ने जनास्तम मतलब लोगों ने महामना की उपाधि से इन्हें संबोधित करना प्रारंभ कर दिया। इसीलिए लोगों ने इन्हें महामना की उपाधि से संबोधित करना प्रारंभ कर दिया। महामना विद्वान वक्ता धार्मिको नेता पदु पत्रकार आसीत। महामना विद्वान वक्ता धार्मिक नेता, पदु मतलब होता है निपुण, पत्रकार आसीत, निपुण पत्रकार थे। परम अस्य, परम सर्वोच्च गुण जन सेवा आसीत। परम अस्य इनका सर्वोच्च गुण जन सेवा आसीत, लोगों की सेवा ही था। यत्र कुत्र अपि, जहाँ कहीं भी, अयम जनानाम दुखिताम, यह लोगों को दुखी पीड़ित पश्चात पीड़ित देखते थे, तत्रैव सह शीघ्रम उपस्थित, वहाँ वह शीघ्र ही उपस्थित होकर सर्वविधम सभी प्रकार से सहायतम अकुर्वत, सहायता करते थे। प्राणी सेवा अस्य स्वभाव एवासीत, प्राणी सेवा ही इनका मुख्य स्वभाव था। अद्य अस्माकम, आज हमारे बीच, मध्य अनुपस्थित, आज हमारे मध्य अनुपस्थित होते हुए भी महामना मालवीय अपने यश, अपने यश से सॉरी, यहाँ से देखिए, अद्य अस्माकम, आज हमारे मध्य अनुपस्थितो अपि, अनुपस्थित होते हुए भी महामना मालवी स्वयश मूर्त्रेण प्रकाशम वित्रम अंधे तमसी निमग्ना जनासन मार्गन दर्शन स्थाने स्थाने जने जने उपस्थित एवं। आज हमारे मध्य अनुपस्थित होते हुए भी महामना मालवी जो है वह प्रकाश बांटते हुए गहन अंधकार में डूबे हुए लोगों को अच्छा मार्ग दिखाते हैं, स्थान स्थान और जन जन में उपस्थित हैं। आज हमारे बीच न भी होते हुए महामना मालवी अपने यश मूर्ति के रूप में प्रकाश बांटते हुए अंधकार में निमग्न लोगों को सच्चा मार्ग दिखाते हुए स्थान स्थान और लोगों में उपस्थित हैं। जयंती ते महाभागा, जन सेवा परायण, जन सेवा में तत्पर रहने वाले इस महापुरुष की जयंती मतलब जय हो। जन सेवा में तत्पर रहने वाले महाभागा महापुरुष की जय हो। जरा मृत्यु अभ्यम नास्ति एषाम कृतो क्वश्चित। जरा मतलब बुढ़ापा, मृत्यु मतलब मृत्यु, अभयम मतलब भय नहीं है, नास्ति मतलब है। एषाम जिसे कृति अनुकश्चित, जिनके यश रूपी शरीर को वृद्धावस्था मृत्यु का भय नहीं है। जन सेवा में परायण महापुरुष की जय हो, जिसके यश रूपी शरीर को वृद्धावस्था मृत्यु का भय नहीं है। देखिए अगले चैप्टर की ओर हम लोग बढ़ते हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, इसका पूरे का अर्थ हमने यहाँ तक बता दिया था। आगे यहाँ से हम हिंदी एक बार फिर से बता देते हैं, अपनी किताब खोल कर रखिए ताकि आपको चीज़ें समझ में आ जाए। देखिए इनका हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी भाषा पर समान अधिकार था। हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान के उत्थान के लिए इन्होंने निरंतर प्रयत्न किया। शिक्षा से ही देश और समाज में नवीन प्रकाश का उदय होता है, अतः मालवीय जी ने बनारस में काशी विश्वविद्यालय की स्थापना की। ठीक है, अस्य निर्माण, इसके निर्माण के लिए इन्होंने लोगों से धन माना मांगा और इस ज्ञान यज्ञ में लोगों ने इन्हें बहुत सारा धन दिया। तेन निर्मित, उससे निर्मित यह विशाल विश्वविद्यालय भारतीयों की दानशीलता और मालवीय जी के यश की प्रतिमूर्ति के रूप में सुशोभित होता है। साधारण स्थिति वाला भी कोई व्यक्ति महान उत्साह से अपने पौरुष और असाधारण कार्य सॉरी अपने पौरुष और विचारों से असाधारण कार्य करने में सक्षम होता है। यह विद्वानों में श्रेष्ठ मालवीय जी ने कर दिखाया। ठीक है, इसीलिए लोगों ने इन्हें महामना की उपाधि से संबोधित करना आरंभ कर दिया। महान विद्वान वक्ता, धार्मिक नेता और निपुण पत्रकार थे। महामना विद्वान वक्ता, धार्मिक नेता और निपुण पत्रकार थे। इनका सर्वोच्च गुण जनता की सेवा करना था। जहां कहीं भी यह लोगों को दुखी और पीड़ित देखते थे वहां शीघ्र ही उपस्थित हो जाते थे। सर्वविधम और हर प्रकार से उनकी सहायता करते थे। प्राणी सेवा इनका स्वभाव था। आज हमारे मध्य अनुपस्थित होते हुए वह महामना मालवीय अपने यश मूर्ति के रूप में प्रकाश बांटते हुए अंधकार में डूबे हुए, निमग्न मतलब डूबे हुए लोगों को अच्छा मार्ग स्थान स्थान पर दिखा रहे हैं और लोगों के बीच इस प्रकार से स्थान स्थान और जन जन में उपस्थित हैं। जन सेवा में परायण ये इस महापुरुष की जय हो, जो कि अपने यश रूपी शरीर को कहीं भी वृद्धावस्था और मृत्यु का भय नहीं होता। जन सेवा में परायण महापुरुषों की जय हो, जिन्हें अपने यश रूपी शरीर को कहीं भी वृद्धावस्था और मृत्यु का भय नहीं होता। अंतिम जो चैप्टर है वो है पंचशील सिद्धांत, इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए अंतिम जो आपका चैप्टर है इस सत्र का, ये अंतिम चैप्टर है, हमने अब तक पूरे चैप्टर की व्याख्या कर दी है।
देखिए पंचशील सिद्धांत, पंचशील के सिद्धांत क्या है, इस पर हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए पंचशील के सिद्धांत क्या है। पंचशील मिति शिष्टाचार विषय का सिद्धांत, पंचशील शिष्टाचार विषय का मतलब संबंधी, सिद्धांता मतलब सिद्धांत है। पंचशील शिष्टाचार संबंधी सिद्धांत है। महात्मा गौतम बुद्ध एतान इन पंच अपि पांच सिद्धांतों का पंचशील मिति पंचशील नाम से स्वशिष्यान अपने शिष्यों को शास्ति अस्म उपदेश देते थे। महात्मा गौतम बुद्ध इन पांच सिद्धांतों का पंचशील नाम से अपने शिष्यों को उपदेश देते थे। अत एवं अतएव शब्द शब्द अधुना अपि आज भी तथैव स्वीकृत, वैसे ही तथैव मतलब वैसे ही स्वीकृत मतलब स्वीकार किया गया है। अतएव यह शब्द आज भी वैसे ही स्वीकार किया गया है, यानी पंचशील जो सिद्धांत थे, पांच सिद्धांत थे, पांच जो शब्द थे, वह इसीलिए आज भी वैसे ही स्वीकार किया गया है। इमे सिद्धांता क्रमणे एवं संति, यह सिद्धांत क्रमशः इस प्रकार हैं। क्या है? अहिंसा यानी हिंसा न करना, सत्यम सत्य, अस्तेयम यानी चोरी न करना, अप्रमादः यानी प्रमाद न करना, ब्रह्मचर्यम इति और ब्रह्मचर्य। अहिंसा, सत्य, चोरी न करना, प्रमाद न करना, ब्रह्मचर्य। बौद्ध युगे इमे सिद्धांता, बौद्ध युग में या बौद्ध काल में इमे यह सिद्धांत वैयक्तिक जीवनस्य बौद्ध काल में वैयक्तिक जीवन के उत्थान अभ्युत्थानाय उत्थान के लिए प्रयुक्ता आसन प्रयुक्त होते थे। बौद्ध काल में वैयक्तिक जीवन के उत्थान के लिए यह सिद्धांत प्रयुक्त होते थे। परम अद्य किंतु आज इमे सिद्धांता यह सिद्धांत राष्ट्राणाम परस्पर मैत्री सहयोग कारणानि, किंतु आज ये सिद्धांत राष्ट्रों की परस्पर मित्रता और सहयोग के हेतु विश्व बंधुत्व और विश्व बंधुत्व विश्व शांति साधनानि सन्ति के साधन हैं। किंतु आज यह सिद्धांत राष्ट्रों के आपस में मित्रता सहयोग हेतु विश्व बंधुत्व और विश्व शांति के साधन हैं। राष्ट्रनायक श्री जवाहरलाल नेहरू महोदयस्य प्रधानमंत्री काले चीन देशस्य सह भारतस्य मैत्री पंचशील सिद्धांत अकृत एवाभवत्। राष्ट्रनायक श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय के प्रधानमंत्रित्व काल में चीन देश के साथ भारत की मित्रता पंचशील सिद्धांतों के आधार पर हुई थी। राष्ट्रनायक श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय के प्रधानमंत्री काल में चीन देश के साथ भारत की मित्रता पंचशील सिद्धांत के आधार पर हुई थी। यतो ही यतो ही क्योंकि उभावपि दोनों ही देशों देश बौद्ध धर्म में बौद्ध धर्म में निष्ठावंतों निष्ठा रखने वाले थे, क्योंकि दोनों ही देश बौद्ध धर्म में निष्ठा रखने वाले हैं। आधुनिक के जगती आधुनिक जगती संसार में पंचशील सिद्धांता पंचशील सिद्धांतों ने नवीनम राजनीतिकम स्वरूपम गृहवंत नवीन राजनैतिक स्वरूप ग्रहण कर लिया है। क्योंकि आज भी सॉरी, क्योंकि आधुनिक आज भी जगती मतलब संसार में, यानी आधुनिक संसार में भी पंचशील सिद्धांतों ने नवीन राजनैतिक स्वरूप ग्रहण कर लिया है। एवं च व्यवस्थिता, वे इस प्रकार व्यवस्थित किए गए हैं। क्या? किम अपि राष्ट्रम, कोई भी राष्ट्र, कस्य नायस्य राष्ट्रम आंतरिकेषु विषयों कीदृशं व्याघातं न करिष्यति। कोई भी राष्ट्र किसी अन्य राष्ट्र के आंतरिक विषय में किसी प्रकार का व्याघात यानी हस्तक्षेप नहीं करेगा। इस प्रकार व्यवस्थित किए गए हैं कि कोई भी राष्ट्र किसी अन्य राष्ट्र के आंतरिक विषय यानी मामले में किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करेगा। प्रत्येक राष्ट्रम परस्पर प्रभुसत्ताम प्रादेशिक अखंडता सम्मानिष्यति। प्रत्येक राष्ट्र परस्पर प्रादेशिक अखंडता का सम्मान करेगा। प्रत्येक राष्ट्र परस्पर प्रभुसत्ता और प्रादेशिक अखंडता का सम्मान करेगा। प्रत्येक राष्ट्रम, प्रत्येक राष्ट्र परस्पर समानता व्यवहार सती, प्रत्येक राष्ट्र परस्पर समानता का व्यवहार करेगा। किम अपि राष्ट्रम नाक्रस्यते, कोई भी राष्ट्र आक्रांत नहीं होगा, यानी एक दूसरे पर आक्रमण नहीं करेगा। सर्वपि राष्ट्राणि, सभी राष्ट्र मिथम स्वाम साम प्रभुसत्ताम शांत्याम रक्षति, सभी राष्ट्र अपनी अपनी स्वाम स्वाम प्रभुसत्ताम प्रभुसत्ता की शांत्याम शांतिपूर्वक रक्षन्ति रक्षा करेंगे। विश्वस्य यानी राष्ट्राणि, विश्व के जो भी राष्ट्र शांतिम इच्छन्ति, शांति चाहते हैं, ईमान नियम अलंकृतम परस्पर राष्ट्र सौहार्दम स्वमैत्रीम दृढ़ कुर्वन्ति। विश्व के जो भी राष्ट्र शांति चाहते हैं वे इन नियमों को स्वीकार करके अन्य राष्ट्रों के साथ अपने मैत्री भाव को सुदृढ़ करें। एक बार फिर से देखिए पूरे का अर्थ। पंचशील पंचशील शिष्टाचार संबंधी सिद्धांत हैं। महात्मा गौतम बुद्ध इन पांच सिद्धांतों को पंचशील नाम से अपने शिष्यों को उपदेश देते थे, इसलिए आज भी ये इसके जो शब्द हैं वैसे ही स्वीकार किए गए हैं। इमे सिद्धांता क्रमेण एवं संति, यह सिद्धांत निम्नवत इस प्रकार हैं। अहिंसा, सत्य, चोरी न करना, प्रमाद न करना, ब्रह्मचर्य। बौद्ध युग में यह सिद्धांत वैयक्तिक जीवन के उत्थान के लिए प्रयुक्त होता था, पर आज यह सिद्धांत राष्ट्रों की परस्पर मैत्री, सहयोग हेतु विश्व बंधुत्व और विश्व शांति के साधन है। राष्ट्रनायक श्री जवाहरलाल नेहरू महोदय के प्रधानमंत्री काल में चीन देश के साथ भारत की मित्रता पंचशील सिद्धांत के आधार पर हुई थी, क्योंकि दोनों ही देश बौद्ध धर्म में विश्वास रखते थे। आज आधुनिक जगती आधुनिक संसार में पंचशील सिद्धांतों ने नवीन राजनीतिक स्वरूप ग्रहण कर लिया है एवं च व्यवस्थिता वे इस प्रकार निश्चित किए गए हैं। किमपि राष्ट्रम, कोई भी राष्ट्र किसी अन्य राष्ट्र के आंतरिक मामले में व्याघातम यानी हस्तक्षेप नहीं करेगा। प्रत्येक राष्ट्र एक दूसरे के प्रभुसत्ता और प्रादेशिक अखंडता का सम्मान करेगा। प्रत्येक राष्ट्र परस्पर समानता का व्यवहार करेगा। कोई भी राष्ट्र आक्रामक नहीं होगा, यानी आक्रमण एक दूसरे पर नहीं करेगा। सभी राष्ट्र अपने अपने प्रभुसत्ता की शांतिपूर्वक रक्षा करेंगे। विश्व के जो भी राष्ट्र शांति चाहते हैं, इमाम नियमन अकृत इन नियमों को स्वीकार करके परस्पर राष्ट्र सौहार्द स्वमैत्री दृढ़ कुर्वन्ति, अन्य राष्ट्रों के साथ अपनी मैत्री भाव को इसी के आधार पर दृढ़ करते हैं। तो ये सारे आपके चैप्टर के वो थे हिंदी अनुवाद। हमने पूरा प्रयास किया है, जैसे भी हमसे प्रयास हो सका है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके लिए हमने ये मेहनत की है, इस वीडियो को शेयर करना न भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, महादेव। घर रहें, सुरक्षित रहें। आपका एग्जाम बहुत अच्छा हो, ये हमारी शुभकामनाएं हैं।